हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मैं हूं CA Pankaj sarawagi और आज की जो वीडियो है वो है CMA Final स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CMA Final का आईसीएमएआई इंस्टीट्यूट ने जो मॉडल क्वेश्चन पेपर रिलीज किया है दिसंबर 2024 के लिए सेट 1, सर कौन से सब्जेक्ट का? स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट का जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है दिसंबर 24 के लिए, उसका सॉल्यूशन ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिलेगा एमक्यूपी दिसंबर 2024, उसमें आप एससीएम का जो मॉडल क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन था वो देख सकते हो। और इसके नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल देता हूं उस वीडियो का, तो आप लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके भी देख सकते हो। तो आज की वीडियो में हम एसएफएम जो है उसका मॉडल क्वेश्चन पेपर का डिटेल्ड में सॉल्यूशन बनाने वाले हैं, पूरा का पूरा डिटेल में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की मॉडल क्वेश्चन पेपर की जो सीरीज है हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो मॉडल क्वेश्चन पेपर आपको ऑलरेडी करवा दिया है एससीएम का। इसके अलावा जून 2024 के जो एग्जामिनेशन पेपर थे उसके सॉल्यूशन भी आपको हमने यूट्यूब चैनल पे करवा दिए हैं। प्लेलिस्ट में जाइए, सजेस्टेड आंसर जून 2024, आपको उसमें आंसर्स मिल जाएंगे। इसके अलावा इंस्टीट्यूट ने जो न्यू क्वेश्चन बैंक रिलीज किए हैं वो क्वेश्चन बैंक भी मैं ऑलरेडी एसएफएम का आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। एसएफएम का जो न्यू क्वेश्चन बैंक है मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, और जिस टाइम तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं एसएफएम की, उस टाइम तक एससीएम का एमसीक्यू बैंक अभी आया नहीं है, बट जल्दी आ जाएगा एक दो दिन के अंदर, और उसका भी सॉल्यूशन हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पे करवाने वाले हैं। तो चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है। इसके अलावा जल्दी हम आपके लिए दिसंबर 2024 के लिए fast track that is revision series लेकर आने वाले हैं एससीएम और एसएफएम की, जो ऑफकोर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे ही रहेगी। और हाँ, उसके जो पीडीएफ नोट्स हैं वो आप डाउनलोड कर पाएंगे हमारी mobile app से, और mobile app के थ्रू ही हम फ्री test series भी कंडक्ट करेंगे दिसंबर 2024 के लिए। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में mobile app का लिंक गिवन है, तो mobile app डाउनलोड करना तो आप मान लीजिए मैंडेटरी ही है, क्योंकि रिवीजन सीरीज के पीडीएफ नोट्स भी वहीं पे मिलने वाले हैं, और साथ ही साथ फ्री test series भी हम अपनी mobile app के थ्रू ही कंडक्ट करने वाले हैं, तो डाउनलोड करके छोड़ दीजिए। साथ में Telegram channel का लिंक भी गिवन है, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, ताकि बाई चांस अगर आपका कोई नोटिफिकेशन अपडेशन इधर उधर से मिस हो जाएगा तो आपको Telegram channel पे तो रिमाइंडर आ ही जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एसएफएम का मॉडल क्वेश्चन पेपर।
देखो, सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि इंस्टीट्यूट ने एग्जाम के पेपर पैटर्न में किसी तरीके का कोई चेंज नहीं किया। जो आपका जून 2024 में एग्जाम का पैटर्न था उसी को फॉलो करते हुए उसी को फॉलो करते हुए क्वेश्चन नंबर वन आपका एमसीक्यू रहेगा, जिसमें 15 क्वेश्चंस ऑफ 2 मार्क्स ईच आपके एमसीक्यू रहेंगे। साथ में दिसंबर 2024 के लिए हमने 85 प्लस मार्क्स की स्ट्रेटजी भी आपके साथ शेयर की है, जाके बिल्कुल देखिए आप प्लेलिस्ट में जाइए, स्ट्रेटजी दिसंबर 2024 का आपको एक फोल्डर मिल जाएगा, उसमें एसएफएम की 85 प्लस मार्क्स किस तरीके से हम अचीव कर सकते हैं उससे रिलेटेड जो स्ट्रेटजी है उसका भी आप बेनिफिट ले सकते हो। तो पेपर के पैटर्न में जैसा मैंने कहा कोई चेंज नहीं है। क्वेश्चन नंबर वन आपका कंपलसरी रहेगा एमसीक्यू, उसके बाद आपको टोटल सेवन क्वेश्चन में से पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। चलिए सर स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए, जो कि कंपलसरी होता है आपका, जिसमें आपको पंद्रह क्वेश्चन दो दो नंबर के एमसीक्यू दिए जाते हैं। काफी कुछ प्रैक्टिकल रहता है, थोड़ा बहुत थ्योरी पोर्शन भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। Choose the correct option. Point number one, the following information is available in case of an investment proposal. आपको एनपीवी बता दिया एट डिस्काउंटिंग रेट 10% 1250 पॉजिटिव है, और आपको एनपीवी बता दिया डिस्काउंट रेट 11% पे नेगेटिव है दो सौ रुपए। क्वेश्चन की सिंपल सी डिमांड है आईआरआर कैलकुलेट करके दो। आपको बस फॉर्मूला पता होना चाहिए आईआरआर का। आईआरआर का फॉर्मूला होता है लो रेट प्लस ब्रैकेट में NPV at low rate divided by NPV at low rate minus NPV at high rate multiply by difference in rates. Difference in rate मतलब हाई रेट और लो रेट का डिफरेंस। बस डेटा पुट करेंगे आंसर आ जाएगा। सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी आपके लिए तैयार करे हुए हैं। आईआरआर का फॉर्मूला होगा low rate plus NPV at low rate divide by NPV at high low rate minus NPV at high rate into high rate minus low rate. As per question low rate रहेगा आपका 10% जिसपे एनपीवी रहेगा 1250, हाई रेट रहेगा आपका 11% जिसपे एनपीवी रहेगा 200 नेगेटिव। तो सबसे पहले आप लिखोगे लो रेट है 10% जिसपे एनपीवी है 1250 divided by NPV at low rate 1250। Formula होता है minus minus NPV at high rate. तो एक्चुअल में हाई रेट पे नेगेटिव एनपीवी आता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है 200, और जो डिफरेंस है हाई रेट और लो रेट का वो तो वन ही है। तो इसको सॉल्व किया तो 10.86% हमें आंसर मिला। ऑप्शन की मैं बात करूं तो option D is the correct answer. Option D is the correct answer. Next question number second, sir theory question, coefficient of variation Coefficient of variation is an absolute measure of risk, is given by the product of mean expected return and standard deviation, is given by mean expected return by standard deviation, is a relative measure of risk. तो सर सीवी की डेफिनेशन क्या है? Coefficient of variation is given by the product of mean expected return and standard deviation. Option 2 is the correct answer. Option B is the correct answer. Next third MCQ आपको फिर से प्रैक्टिकल दे दिया। A certain mutual fund has a return of 17% with a standard deviation of 3.5% and the Sharpe ratio is 4, तो रिस्क फ्री रेट क्या होगा? सर इसके लिए हमें शार्प रेशियो का फॉर्मूला पता होना चाहिए। शार्प रेशियो का फॉर्मूला होता है म्यूचुअल फंड रिटर्न या जो भी सिक्योरिटी रिटर्न होती है वो माइनस रिस्क फ्री रेट जो कि आपको कैलकुलेट करना है डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन। तो अकॉर्डिंगली हमें वहां से अपना रिस्क फ्री रेट पता चल जाएगा। आंसर ऑलरेडी आपके लिए तैयार है। शार्प रेशियो का फॉर्मूला होता है return minus risk free rate divided by standard deviation. Question में शार्प रेशियो गिवन है 4, रिटर्न गिवन है 17, माइनस रिस्क फ्री आपने कैलकुलेट करना है तो एक्स अज्यूम कर लिया मैंने, divide by standard deviation given है 3.5, तो 4 इंटू 3.5 किया 14 आ गया, is equal to 17 minus x, तो x is equal to 3% आ गया। ऑप्शन की बात करें तो option A is the correct answer, 3%। Next question number 4, theory question, the growth in book value per share shows the, अगर बुक वैल्यू पर शेयर में ग्रोथ हो रही है तो इसका क्या मतलब है? Point number A, rise in the share price, point number B, increase in the physical asset of the firm, point number C, growth in reserve, और point number D, increase in the net worth. तो सर अगर ग्रोथ हो रही है बुक वैल्यू पर शेयर में, इसका मतलब ग्रोथ रिजर्व में हो रही है आपकी। Option C is the correct answer. Option C is the correct answer. Next fifth MCQ practical फिर से, stock with a dividend pay out ratio of 45%, required rate of return रहेगा आपका 15% और ग्रोथ रेट आपका 10%, पीई रेशियो क्या होगा? तो सर इसके लिए पीई रेशियो का फॉर्मूला यूज हो जाएगा dividend pay out ratio divided by KE minus में growth rate. Dividend pay out ratio given है, केई आपके पास गिवन है, ग्रोथ रेट भी गिवन है, सीधा सीधा आंसर आ जाएगा 9 टाइम्स। आंसर ऑलरेडी आपके लिए प्रिपेयर्ड है। PE is equal to dividend pay out ratio upon में केई माइनस जी। क्वेश्चन में dividend pay out ratio given है 45%, केई गिवन है 15%, ग्रोथ रेट गिवन है 10%। जब सभी चीजें परसेंटेज में गिवन है तो पूरा पूरा ही लिख लिया, आंसर आ गया आपका 9 times. Option B is the correct answer, 9 times.
Option B is the correct answer, 9 times. Next sixth MCQ फिर से practical. A mutual fund has a net asset value of 72 at the beginning of the year. Sir NAV at beginning पता चल गया। During the year a sum of rupees 6 was distributed as dividend and rupees 4 as capital gain distribution. Company ने, म्यूचुअल फंड कंपनी ने 6 रुपए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया है, 4 रुपए का कैपिटल गेन दिया, तो 10 रुपए ये रिसीव हो गए आपको। At the end of the year NAV हो गया 84 का, तो टोटल रिटर्न क्या होगी? सर टोटल रिटर्न कैलकुलेट करने का सिंपल फॉर्मूला होता है NAV at end 84 minus NAV at beginning 72 plus जो भी रिसिप्ट होती है लाइक 6 रुपए का डिविडेंड और 4 रुपए का capital gain divided by NAV at beginning into 100। Answer number 6 already तैयार आपके लिए। Return is equal to NAV at end minus NAV at beginning. आप चाहो तो ये पार्ट ब्रैकेट में ले लो, plus dividend plus capital gain divided by NAV at beginning into 100। NAV at end question में 84, एनएवी एट बिगिनिंग है 74, तो 12 रुपए का तो ये फायदा हो गया, 6 रुपए डिविडेंड मिल गया, 4 रुपए का कैपिटल गेन, 10 रुपए ये मिल गया, मतलब टोटल आपको यहां पे 22 रुपए का फायदा हो गया 72 इन्वेस्ट करके। तो इसका मतलब 30.56% is your return, 30.56% is your return. Option A is the correct answer, option A is the correct answer. इसके बाद theory question, bond volatility is inversely related to. Sir bond की जो वॉलेटिलिटी होती है वो रिलेट करती है inversely term to maturity, YTM, coupon rate, both B and C. तो सर बॉन्ड की जो वॉलेटिलिटी होती है वो रिलेट करती है, बॉन्ड की वॉलेटिलिटी जो रिलेट करती है inversely that is related to YTM और कूपन रेट दोनों ही होते हैं। तो ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा D, both B and C, both B and C. Next question number 8, covariance between a stock and a market index and variance of market index are 33.56 and 19.15 respectively. आपको कोवेरियंस बताया है 33.56 और मार्केट का वेरिएंस बताया है 19.15, बीटा बताना है। तो सर बीटा का फॉर्मूला होता है covariance divided by variance market. सीधा सीधा आंसर आ जाएगा 33.56 डिवाइड बाय 19.15। आंसर तो ऑलरेडी आपके लिए तैयार करा हुआ है। बीटा का फॉर्मूला होता है covariance divide by variance market. Covariance given है 33.56, वेरिएंस मार्केट गिवन है 19.15, आंसर आ जाएगा 1.75। Option C is the correct answer, 1.75। 1.75 is the correct answer. Next question number 9, the following details relate to an investment proposal of XYZ Limited. Investment outflow जो है वो है 100 लाख का, Lease rental are payable rupee 180 पर 1000, 180 रुपए का रेंट होगा 1000 के लिए, तो सर 100 लाख के लिए कितना होगा, कैलकुलेशन हो जाएगी। लीज का जो पीरियड है वो 8 साल का रहेगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का जो रेट है वो 12% रहेगा। क्वेश्चन की डिमांड छोटी सी है, what is the present value of lease rental. Sir जो लीज रेंट है उसकी प्रेजेंट वैल्यू बताओ। If lease rental are payable at the end of the year, factor आपके पास क्वेश्चन में गिवन है 12% के हिसाब से 8 साल के 4.9676। तो सिंपल सबसे पहले तो आप लीज रेंट निकाल लो कि 180 रुपए है 1000 के लिए, तो 100 लाख के लिए कितना होगा। 180 है 1000 के लिए, तो 100 लाख के लिए कितना होगा सर, ये 18 लाख रुपए आ जाएगा। और उसको प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई कर लो 4.9676 से, तो 8941,680 आपका आंसर आ जाएगा। और जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट करा हुआ है, एक बार देख लो। Sir present value of lease rent, पहले तो लीज रेंट निकाल लो, ये जो पार्ट है ये लीज रेंट का है। क्वेश्चन है 180 रुपए का लीज रेंट होगा 1000 के पीछे और एसेट आपकी 100 लाख की, तो 18 लाख रुपए multiply by present value factor given है 4.9676, आंसर आ जाएगा 8941,680। Final answer will be your B. B will be your final and correct answer. Next question number 10. A project had an equity beta of 1.4 and is to be financed by a combination of 25% debt है और 75% का इक्विटी है, ठीक है। Assume debt beta as 0, debt का बीटा आप 0 मान के चलो। रिस्क फ्री रेट 12% लेना है, मार्केट का रिटर्न 18% लेना है। क्वेश्चन की डिमांड है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न बताओ। Sir required rate of return का फॉर्मूला होता है RF plus beta into RM minus RF. तो उसके लिए आपको पोर्टफोलियो बीटा निकालना पड़ेगा। पोर्टफोलियो बीटा की बात करूं तो डेट का बीटा तो जीरो है, तो डेट वाला पोर्शन तो जीरो ही हो जाएगा, जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो। केवल और केवल इक्विटी का जो बीटा होगा 1.4 इंटू 75%, वही आपका पोर्टफोलियो बीटा भी होगा, प्रोजेक्ट बीटा भी होगा। आंसर ऑलरेडी तैयार है। रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न का फॉर्मूला होता है RF plus beta into RM minus RF. Question में आरएफ गिवन था 12% ले लिया, बीटा कैलकुलेट कर दिया 1.4 का 75%, 1.4 का 75%, क्योंकि अगर जीरो का 25% लिखूंगा भी तो वो लिखूंगा तो जीरो ही, तो आना तो फाइनल आंसर 1.4 का 75% ये 1.05 इंटू मार्केट रिटर्न था 18, रिस्क फ्री था 12, इसको सॉल्व किया तो आंसर आया 18.3%, जो कि आपको आपके ऑप्शन नंबर ए में मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए में मिल जाता है आपको अपना आंसर 18.3%। Next question number 11, This type of risk is avoidable through proper diversification. Sir proper diversification के थ्रू आप इस तरीके का रिस्क, आप इस तरीके का जो रिस्क है वो अवॉइड कर सकते हो। Portfolio, systematic, unsystematic, total risk. Sir answer will be C, unsystematic risk. Unsystematic risk will be your correct answer. Next 12, ये जो ट्वेल्थ क्वेश्चन है, कहते हैं what should be the price of call. इन्होंने प्राइस ऑफ कॉल पूछ लिया, पुट की वैल्यू बता दी पांच रुपए है, स्ट्राइक प्राइस सौ रुपए बता दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट छह परसेंट पर एनम बता दिया, टाइम भी बता दिया। लेकिन मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है इसमें अगर आपको प्राइस बताना है कॉल का, इसके लिए कॉल पुट थ्योरी अप्लाई होता है, कॉल पुट पैरिटी थ्योरी जो है वो अप्लाई होता है, जिसका फॉर्मूला होता है वैल्यू ऑफ कॉल, जो क्वेश्चन की डिमांड है, चलो ठीक है निकालना है वो तो, plus present value of exercise price. Sir exercise price given है, रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, तो present value of exercise price भी निकल जाएगा, is equal to value of put आपके पास गिवन है, plus current stock price, sir वो मिसिंग है। तो क्वेश्चन नंबर 12 जो है मेरे अकॉर्डिंगली इनकम्प्लीट है, मेरे अकॉर्डिंगली ये इनकम्प्लीट है। अगर कोई दूसरे टीचर आपको इसका आंसर दे पाते हैं तो आप बिल्कुल देखिए कि किस तरीके से ये सॉल्व होगा, अदरवाइज मुझे वेट रहेगा कि इंस्टीट्यूट इसका जब सॉल्यूशन देता है तो अगर वो एबीसी लिख दे तो बात गलत हो जाएगी, क्योंकि एबीसी लिखने से तो अपना जो डाउट है वो क्लियर होने वाला नहीं है। थोड़ा सा कैलकुलेशन दिखा दे या उसमें आंसर देते वक्त क्वेश्चन को रिपीट करते वक्त क्वेश्चन को पूरा लिख दे तो अपना डाउट क्लियर हो जाएगा। बाकी ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंगली जो है वो इनकम्प्लीट है, क्योंकि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक ही तरीका है मेरे हिसाब से, जो कि कॉल पुट पैरिटी थ्योरी है, और उसके लिए स्टॉक प्राइस की आपको जरूरत पड़ेगी, जो आप कैलकुलेट तो इन एनी केस नहीं कर पाओगे। यहाँ पे कैलकुलेट तो आप इन एनी केस यहाँ पे नहीं कर पाओगे। इसके बाद आगे बढ़े तो question number thirteen, question number 13, arbitrager in a foreign exchange market buys when the currency is low and sells when it is high. Buys and sells simultaneously the currency with a view to making risk less profit. Sells the currency when he has a receivable in future. Buy or sells to take advantage of market imperfection. तो सर आर्बिट्रेजर जो होता है वो तो रिस्क लेस प्रॉफिट ही कमाता है और साइमल्टेनियसली इसके लिए बाई और सेल करता है मार्केट में। Option B is the correct answer. Next question number 14, sir digital finance cube है, तीन डायमेंशन होते हैं डिजिटल फाइनेंस क्यूब के। Option C will be your correct answer. और लास्ट क्वेश्चन है एमसीक्यू में 15, फॉरेक्स में से the 90 day interest rate is 1.85% in USA and 1.35% in the UK. Sir 90 दिन का इंटरेस्ट रेट गिवन है, यूएसए में 1.85% और यूके में 1.35%।
The current spot exchange rate is dollar one point six per pound. इसका मतलब डोमेस्टिक करेंसी आपकी डॉलर है और फॉरेन करेंसी आपकी पाउंड है। तो फॉर्मूला बनेगा फॉरवर्ड रेट अपॉन में spot rate is equal to one plus periodic interest rate dollar divided by one plus periodic interest rate of pound. अपने से 90 दिन का फॉरवर्ड रेट पूछा गया है, तो सर ठीक है, फॉर्मूला जो मैंने बोला है वही अप्लाई होगा यहाँ पे। फॉरवर्ड रेट अपॉन में spot rate, forward rate upon में spot rate is equal to one plus periodic interest rate of dollar divide by one plus periodic interest rate of pound. Forward rate निकालना है, स्पॉट रेट आपके पास क्वेश्चन में गिवन है that is 1.6। Periodic interest rate अगर डॉलर की बात करूं तो 1.85 है और पाउंड यूके की बात करें तो 1.35 है। तो it will be 1 plus 1.85 को लिखा जाएगा 0.0185 और 1.35 को लिखा जाएगा 0.0135। इसको सॉल्व किया तो आंसर आया डॉलर 1.607893 और यहां पे सर्च किया तो option A is the correct answer. तो सर ये 15 एमसीक्यू दिए गए और 15 में से एक एमसीक्यू मुझे इनकम्प्लीट दिखाई दिया। और अगर प्रैक्टिकल थ्योरी का थोड़ा सा एनालिसिस आपको करा दूं तो मैंने आज जो आपको स्ट्रेटजी बताई थी एसएफएम की, उसमें मैंने बोला था 16 से 18 मार्क्स के प्रैक्टिकल आपको एमसीक्यू देखने को मिल जाते हैं। तो पॉइंट नंबर 1, 1 2 3 4 5 6 7 8, भले इनकम्प्लीट है बट प्रैक्टिकल तो यही 8 9। तो सर 9 एमसीक्यू मतलब 18 नंबर के एमसीक्यू आपको मोस्ट प्रोबेबली प्रैक्टिकल देखने को मिल जाता है। और साथ में स्ट्रेटजी के टाइम पे मैंने आपको यह भी बोला था कि ये जो प्रैक्टिकल एमसीक्यू होते हैं इसके लिए आपको अलग से कुछ मेहनत नहीं करनी होती। जो आपको एबीसी एनालिसिस बताया गया है स्ट्रेटजी में, अगर आप उस एबीसी एनालिसिस को कवर कर लेते हो, ये प्रैक्टिकल एमसीक्यू आप आराम से सॉल्व कर पाओगे एग्जाम में। बात रही थ्योरी एमसीक्यू की, तो उसके लिए आपको मैंने एमसीक्यू बैंक ऑलरेडी करवा दिया है एसएफएम का, जो मैंने आपको बोला ही था कि देख लो आप प्लेलिस्ट में जाके, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी एमसीक्यू बैंक 2024 की, उसके अंदर जाके आप अपना ये एमसीक्यू देख लो। ये जो 6 एमसीक्यू है मोस्ट प्रोबेबली जो मैंने डिस्कस किया है यूट्यूब पे, उसमें से 6 एमसीक्यू मोस्ट प्रोबेबली आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद अगर हम सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं, अगर वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल लग रहा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि साथ ही साथ वो भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सके। सेक्शन बी की अगर बात करें तो हमें ऑलरेडी आइडिया है कि सर सेक्शन बी में आपको 7 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं।
जिसमें से अपने को पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। हर क्वेश्चन की वेटेज 14 मार्क्स की होती है। तो सेक्शन ए क्वेश्चन नंबर वन आपने 30 नंबर का तो वहां अटेम्प्ट कर लिया, तो यहां पे अब आपको चौदह चौदह नंबर के पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, दैट इज 70 मार्क्स के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और इसमें अगर मैं बात करूं तो सर आपको क्वेश्चन नंबर टू से लेकर सेवन तक, two three four five six seven, sir two से लेकर सेवन तक छह क्वेश्चन तो पूरे पूरे प्रैक्टिकल मिल जाते हैं। केवल लास्ट क्वेश्चन जो होता है क्वेश्चन नंबर एट, वो आपको थ्योरी देखने को मिलता है, वो भी शॉर्ट नोट पे, वो भी शॉर्ट नोट पे। तो सिंपल मैं ये कहता हूं भाई एसएफएम एक प्योर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो उसमें आपको थ्योरी के लिए जाने की जरूरत होती ही नहीं है। और इवन एसएफएम में बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस अभी इस टाइम तो नहीं आ रहे। लास्ट पेपर की बात करूं मैं या फिर लास्ट टू लास्ट पेपर की बात करूं तो पेपर नॉर्मल आ रहे हैं। नॉर्मल इन द सेंस जिस तरीके की वैरायटीज ऑफ क्वेश्चंस हमारे स्टडी मटेरियल में है, जिस तरीके की varieties of question past examination papers में पूछी हुई है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वही क्वेश्चंस जो हैं उन्हीं को मॉडिफाई करके एग्जामिनर आपसे पूछ रहे हैं। तो आपको थ्योरी क्वेश्चन तक आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इवन इवन अगर मैं बात करूं तो एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी तो पूरा पूरा छोड़ ही सकते हो आप, एक पूरा पूरा प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आप स्किप कर ही सकते हो, क्योंकि आपको तो पांच ही क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करने हैं। तो मेरा सजेशन एसएफएम में यही रहेगा, नो डाउट लास्ट जो क्वेश्चन है वो थ्योरी देखने को आपको मिल रहा है, बट मेरा सजेशन ये है कि अगर आपका प्रैक्टिकल स्ट्रांग है, आप अच्छे से हंड्रेड परसेंट अपना एसएफएम का प्रैक्टिकल पढ़ के जा रहे हो, जो हमने क्लासेस में करवाया, अगर आपने हमसे क्लासेस लिए तो सेल्फ स्टडी कर रहे हो, पूरा स्टडी मटेरियल कवर करके जाओ, past year question paper cover करके जाओ, अप्रॉक्स अप्रॉक्स आठ दस साल के। और बाकी भी अगर आपने कहीं से भी क्लासेस ली है तो टीचर ने जो भी आपको नोट्स दिए हैं वो कवर करो। उसके अलावा आप पास्ट ईयर एग्जामिनेशन अगर उसमें कवर्ड ऑलरेडी जैसे हमने कवर कर रखे हैं तो वेल गुड, अगर ऑलरेडी कवर्ड नहीं है तो आप अलग से पास्ट ईयर क्वेश्चंस कर सकते हो। तो इस टाइम पे मेरा यही मानना है, जो पेपर का पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से, जो पेपर का पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से आपको प्रैक्टिकल पे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, प्रैक्टिकल पे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड से। और क्वेश्चन नंबर सेकंड की मैं बात करूं तो क्वेश्चन नंबर सेकंड को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, पार्ट ए और part B. Sir part A में आपको इन्वेस्टमेंट डिसीजन से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन दिया गया और पार्ट बी में आपको लीजिंग में से सेवन मार्क्स का एक क्वेश्चन दिया। और नॉर्मली अगर मैं बात करूं तो अभी पेपर का पैटर्न यही चल रहा है कि आपको क्वेश्चन नंबर टू जो है उसमें दो क्वेश्चन सेवन सेवन मार्क्स के देखने को मिल जाते हैं और नॉर्मली उसमें एक क्वेश्चन इन्वेस्टमेंट डिसीजन का और एक क्वेश्चन आपको लीजिंग डिसीजन में से देखने को मिल रहा है। Question number two A, Techno Tektronix limited an existing company, ये सेम जो क्वेश्चन है वो हमने ऑलरेडी आपको अपनी क्लासेस में करवाया हुआ है, is considering a new project for manufacture of pocket video games involving a capital expenditure of rupees 600 lakhs and working capital of rupee 150 lakhs. एक कंपनी है टेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, वो पॉकेट वीडियो गेम्स बनाती है और जिसपे कैपिटल एक्सपेंडिचर 600 लाख रुपए का एक है, साथ में वर्किंग कैपिटल चाहिए 150 लाख की। इनिशियल कैश आउटफ्लो 600 लाख रुपए और 150 लाख रुपए। The capacity of the plant is for an annual production of 12 lakh units, annual production 12 lakh unit, and capacity utilization during the 6 year working life of the project expected to be as indicated below. 12 lakh unit per annum आप बना सकते हो, लेकिन हम अपनी जो कैपेसिटी है वो कुछ इस तरीके से यूज कर रहे हैं। फर्स्ट ईयर में 33.33% मतलब 4 लाख यूनिट्स, सेकेंड ईयर में 66.66% मतलब 8 लाख यूनिट्स, थर्ड ईयर में 90% मतलब 10,80,000 यूनिट्स, और 4 टू 6 ईयर में 100% मतलब 12-12 लाख यूनिट आप बनाने वाले हो। The average price per unit of the product is expected to be rupee 200, netting a contribution of 40%. 200 रुपए का आपका सेलिंग प्राइस है, कंट्रीब्यूशन 40% है, तो 200 का 40% 80 रुपए का कंट्रीब्यूशन है। इसका मतलब जो 60% है वो आपकी वेरिएबल कॉस्ट रहने वाली है। 200 का 60%, 120 पर यूनिट आपकी वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट रहने वाली है। Annual fixed cost excluding depreciation are estimated to be 480 lakh per annum from the third year onwards. From the third year onwards. ठीक है, आपकी जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो तीसरे साल से 480 लाख रुपए रहने वाली है। For the first and second year it would be 240 lakh and 360 lakh respectively. तो सर आपकी फिक्स्ड कॉस्ट जो है पहले साल में 240 लाख रहेगी, दूसरे साल में 360, उसके बाद ये 480 लाख रहने वाली है हर साल। The average rate of depreciation for tax purpose is 33.33% on the capital asset. Sir rate of depreciation पता चल गया, 1/3 है, 33.33% है। No other tax relief are anticipated, बाकी कोई टैक्स रिलीफ आपको नहीं मिलना। And the rate of income tax may be taken at 50%, income tax का रेट 50% रहेगा। नो अदर टैक्स रिलीफ का मतलब यही है जो डेप्रिसिएशन पे टैक्स रिलीफ मिले वो लो, इसके अलावा कोई टैक्स रिलीफ आपको नहीं मिलना। टैक्स का रेट कितना है? 50%।
At the end of third year, at the end of third year an additional investment of rupee 100 lakh would be required for working capital. Sir आपको तीसरे साल के एंड में 100 लाख रुपए वर्किंग कैपिटल पे और लगाना पड़ेगा, ठीक है। The company without taking into account the effect of financial leverage has targeted for a return चाहिए आपको 15%, मतलब आपको जो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर यूज करने हैं वो 15% के करने हैं। You are required to analyse whether the proposal is viable giving your working notes and analysis. और अगर सर कोई मेथड मेंशन नहीं है, सिंपल हम एनपीवी के लिए जाते हैं। टर्मिनल वैल्यू, साल्वेज वैल्यू एक तरीके से, terminal value for the fixed asset may be taken at 10% and for the current asset 100%। Sir current assets मतलब वर्किंग कैपिटल, और हमेशा मैं आपको बोलता हूं कि वर्किंग कैपिटल तो आपको 100% रिलीज करानी है। फिक्स्ड एसेट की साल्वेज वैल्यू आप 10% लेकर चल सकते हो। कैलकुलेशन में भी round round off to lakh of rupees, मतलब फ्रैक्शन वगैरह में नहीं पड़ना। For the purpose of your calculation the recent amendment to tax law with regard to balancing charge may be ignored. अब देखो टैक्स में कोई अमेंडमेंट आई होगी रिलेटिंग टू बैलेंसिंग चार्ज, तो क्वेश्चन कहता है हमें उससे कोई मतलब नहीं है। जैसे नॉर्मली हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन, वैसे ही सॉल्व करके चलना है, ठीक है सर, वैसे ही सॉल्व कर देंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले तो initial cash outflow, annual cash inflow और टर्मिनल कैश इनफ्लोज की जरूरत पड़ने वाली है। जैसा कि मैंने बताया कि ये सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में आपको करवाते हैं, तो इसका सॉल्यूशन ऑलरेडी मेरे पास अवेलेबल था, तो वही मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया है, बट मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं ताकि यूट्यूब जो स्टूडेंट्स हैं हमारे उनको भी इसका बेनिफिट मिल जाए। आंसर नंबर टू ए, सबसे पहले जो क्वेश्चन में डिमांड है एनपीवी कैलकुलेट करके हम डिसीजन देंगे, तो मैंने एनपीवी का फॉर्मूला लिख दिया, present value of cash inflow minus initial cash outflow. अब इसकी कैलकुलेशन के लिए अपने को वर्किंग नोट्स बनाने हैं, जिसमें सबसे पहले हम इनिशियल कैश आउटफ्लो की कैलकुलेशन करेंगे ईयर जीरो में, दो कॉलम में पर्टिकुलर अमाउंट। सर केवल और केवल दो ही इनिशियल कैश आउटफ्लो, एक है 600 लाख रुपए का कैपिटल एक्सपेंडिचर और 150 लाख रुपए का वर्किंग कैपिटल। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर 600 का, वर्किंग कैपिटल 150 का, तो 750 लाख रुपए आपका, 750 लाख आपका इनिशियल कैश आउटफ्लो आ गया, जो आप यहाँ पे फॉर्मूले में मेंशन कर सकते हो। इसके बाद सर हमें present value of cash inflow के लिए पहले कैश इनफ्लोज की जरूरत पड़ेगी। तो कैश इनफ्लोज आपको 6 साल के लिए कैलकुलेट करने हैं क्योंकि क्वेश्चन 6 साल का है, लेकिन फर्स्ट ईयर का अलग, सेकंड ईयर का अलग, थर्ड ईयर का अलग, लेकिन फोर्थ फिफ्थ सिक्स का तो सेम आएगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे 6 साल अलग अलग ही ले लिए, first year, second year, third year, four year, fifth year और सिक्स्थ ईयर। आप चाहो तो 4 टू 6 ईयर साथ भी कंसीडर करके चल सकते हो। साथ में मैंने ब्रैकेट में ये नंबर ऑफ यूनिट्स लिखी है, 12 लाख यूनिट का 33.33% आ जाएगा आपका 4 लाख यूनिट्स, बारह लाख का 66.66% आ जाएगा आठ लाख यूनिट्स, बारह लाख का 90% आ जाएगा 10.8 लाख और बारह लाख का 100% फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ ईयर में बारह बारह लाख यूनिट आप बनाने वाले हो। क्वेश्चन ने हमें क्या बोला, सेलिंग प्राइस दो सौ और कंट्रीब्यूशन चालीस, तो हम सीधा सीधा कंट्रीब्यूशन लिख सकते हैं अस्सी रुपए के हिसाब से, दो सौ का चालीस परसेंट, तो contribution at the rate of rupee eighty है, तो सिंपली आपने क्या करना है, नंबर ऑफ यूनिट्स को कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से मल्टीप्लाई करना है। Eighteen to four, eighteen to eight, eighteen to ten point eight, eighteen to twelve, eighteen to twelve, eighteen to twelve. Accordingly आपको आपका कंट्रीब्यूशन पता चल गया। सर कंट्रीब्यूशन में से हम फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करते हैं। फर्स्ट ईयर में टू फोर्टी लाख, सेकेंड ईयर में थ्री सिक्सटी लाख और उसके बाद four eighty, four eighty, four eighty. Fixed cost के साथ साथ डेप्रिसिएशन भी माइनस कर देते हैं। सर डेप्रिसिएशन माइनस करने के लिए डेप्रिसिएशन की आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन मैंने यहां पे कर दी है। देखो हमारा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था वो छह सौ लाख का था और रेट ऑफ डेप्रिसिएशन thirty three point three three percent है, तो फर्स्ट ईयर में सिक्स हंड्रेड का thirty three point three three percent दो सौ लाख, फिर छह सौ में से दो सौ माइनस कर दिया चार सौ लाख एसेट बची, चार सौ का thirty three point three three percent one thirty three, फिर फोर हंड्रेड में से वन थर्टी थ्री माइनस कर दिया, उसका वो अमाउंट आ गई टू सिक्सटी सेवन, उसका thirty three point three three percent eighty nine, फिर टू सिक्सटी सेवन में से एटी नाइन माइनस किया तो वन सेवेंटी एट आ गया, उसका thirty three point three three percent fifty nine, one seventy eight में से फिफ्टी नाइन माइनस किया वन वन नाइन आ गया, उसका thirty three point three three percent forty lakh, one one nine में से फोर्टी माइनस किया सेवेंटी नाइन आ गया, उसका thirty three point three three percent छब्बीस लाख रुपए। ये आपके डेप्रीशिएशन आ गए। तो डेप्रीशिएशन यहां से कॉपी कर दिए two hundred, one thirty three, eighty nine, fifty nine, forty और ट्वेंटी सिक्स। कंट्रीब्यूशन में से फिक्स्ड कॉस्ट और डेप्रीशिएशन माइनस किया तो आप अपने अर्निंग बिफोर टैक्स पे पहुंच गए। अर्निंग बिफोर टैक्स में से आपको माइनस करना था tax at the rate of fifty percent, तो ईबीटी का फिफ्टी परसेंट हमने टैक्स माइनस कर दिया, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स भी आपके पास फिफ्टी परसेंट बच गया। कैश इनफ्लो तक पहुंचने के लिए जो ऊपर आपने डेप्रिसिएशन माइनस किया था वो वापस एड बैक कर लो, तो आप अपने एनुअल कैश इनफ्लो पे पहुंच गए। सर ये एनुअल कैश इनफ्लो तो आ गए, बट क्वेश्चन ने कहा था, क्वेश्चन ने कहा था कि तीसरे साल के एंड में at the end of third year आपको एक एडिशनल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा सौ लाख का वर्किंग कैपिटल पे। तो तीसरे साल में जो आपने कैश इनफ्लो कमाया टू थर्टी सिक्स, वो आपकी जेब में नहीं रहने वाला, क्योंकि उसमें से सौ लाख आपने वर्किंग कैपिटल पे इन्वेस्ट कर देना है, तो आपकी जेब में तीसरे साल में केवल और केवल वन थर्टी सिक्स लाख का ही, वन थर्टी सिक्स लाख का ही आपकी जेब में कैश इनफ्लो बचेगा।
एनुअल कैश इनफ्लो की कैलकुलेशन हो गई। इसके बाद टर्मिनल की भी कैलकुलेशन कर देते हैं। सर टर्मिनल की कैलकुलेशन की मैं बात करूं तो क्वेश्चन ने कहा टर्मिनल वैल्यू फिक्स्ड एसेट की 10% होने वाली है, तो 600 लाख रुपए का कैपिटल एक्सपेंडिचर था तो उसका 10% 60 लाख। तो वो वर्किंग कैपिटल की अगर मैं बात करूं तो वर्किंग कैपिटल 100 लाख तो आपने ये लगाई थी और 150 लाख रुपए आपने ये लगाई थी, तो 250 लाख रुपए की वर्किंग कैपिटल आप रिलीज करवा लो, करवा ली। साथ में अगर मैं बात करूं तो आपका जो 600 लाख रुपए का कैपिटल एक्सपेंडिचर था, जब आप उसमें से ये सारे के सारे डेप्रिसिएशन माइनस करते हो तो आपकी वैल्यू आती है 53 लाख की। सर 53 लाख की वैल्यू आती है, आपने बेच कितने में दिया? 60 लाख में। अगर 53 लाख वैल्यू की एसेट आपने 60 लाख में बेच दी, मतलब आपने कमा लिया 7 लाख। तो 60 लाख में से 53 माइनस किया तो आपने कमा लिया 7 लाख रुपए। 7 लाख रुपए का 50% वैसे तो 3.5 लाख ही बनता है, बट क्वेश्चन ने आपको बोला था, क्वेश्चन ने आपको बोला था कि कैलकुलेशन में be rounded off to lakhs of rupees. आपको कैलकुलेशन जो है वो लैक्स ऑफ रुपीज में राउंड ऑफ करके करनी है, इस वजह से मैंने ये सीधा सीधा राउंड ऑफ में 4 लाख रुपए कंसीडर किया है। अकॉर्डिंगली टर्मिनल वैल्यू आ गई 314। आपके पास कैश इनफ्लो एनुअल भी आ चुका है, आपके पास कैश इनफ्लो टर्मिनल भी आ चुका है। अब आप present value of cash inflow calculate कर सकते हो। Year, cash inflow, present value as per question अगर मैं बात करूं, एक्चुअल में जो आपको हम क्वेश्चन क्लास में कराते हैं उसमें इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न भी था, इस वजह से यहां पे मैंने दो रेट लिखे हुए हैं, हटा देता हूं क्योंकि इस क्वेश्चन में आईआरआर पूछा नहीं है आपसे एग्जाम में। तो 15% के रेट आपको कंसीडर करने हैं, तो मैं यहां पे ये 25% वाला कॉलम जो है वो रिमूव कर देता हूं, क्योंकि आपके सामने ये जो मॉडल क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन है उसमें क्वेश्चन में आईआरआर नहीं पूछा गया, क्योंकि 7 मार्क्स का क्वेश्चन रखना था। अगर आईआरआर पूछते तो आपके साथ एक तरीके से अन्याय वाली बात हो जाती, इस वजह से उन्होंने केवल और केवल वायबिलिटी पूछी और वायबिलिटी के लिए हम केवल और केवल एनपीवी कैलकुलेट करके देते हैं। तो सर ईयर लिख देंगे 1 2 3 4 5 6। कैश इनफ्लो जो है 1 टू 5 ईयर का कैश इनफ्लो आप यहां से कॉपी करो, 140, 206, 136, 254, 260। सिक्स्थ ईयर में आपको ये 253 भी लेना है, तो साथ में टर्मिनल की जो वैल्यू आपने कैलकुलेट करी है दैट इज 314, वो भी कंसीडर करना है। तो first year, second year, third year, fourth year, fifth year, sixth year में एनुअल कैश इनफ्लो भी लेना और टर्मिनल भी लेना है, तो टोटल हो जाएगा 567। Present value factor at the rate of 15% आप 1 डिवाइड बाई 1.15 करके कैलकुलेट कर सकते हो। कैश इनफ्लो को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करके सारी फिगर राउंड ऑफ कर दिए लैक्स में, 886 आपका present value of cash inflow आ गया। जब आपका present value of cash inflow 886 आया और इनिशियल कैश आउटफ्लो आपका 750 था, तो आपको यहां पे आपका एनपीवी मिला 136 लाख जो कि पॉजिटिव था। तो हम कहते हैं प्रपोजल वायबल है, तो प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। इस तरीके के प्रपोजल में आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो सर 7 नंबर में तो मैं कहूंगा ये भी ज्यादा ही है, क्योंकि 7 नंबर के किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए हमें अप्रॉक्स अप्रॉक्स 12 से 13 मिनट मिलते हैं। सर 12 से 13 मिनट तो इस क्वेश्चन में लगने ही लगने हैं, क्योंकि कैलकुलेशन है लैक्स में, क्वेश्चन को पढ़ने में भी टाइम लगेगा, 12 से 13 मिनट तो लगने ही है। अगर इसमें आईआरआर भी पूछ लेते तो अन्याय वाली सिचुएशन ही आपके साथ हो जाती है। हाँ, आईआरआर अगर पूछना है पूछो, कोई दिक्कत नहीं है, इवन एक और पूछ लो, 14 नंबर का वेटेज देनी हो तो। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 2 बी, वो आपको लीजिंग डिसीजन में से क्वेश्चन दिया गया, 7 मार्क्स की वेटेज का ही। Question number 2 B, HB finance limited, ये भी बिल्कुल सेम क्वेश्चन हम आपके साथ अपनी क्लासेस में डिस्कस करते हैं, तो इसका भी सॉल्यूशन मेरे पास क्लासेस वाला अवेलेबल है, बट करवा रहा हूं मैं, क्यों करवा रहा हूं, ताकि यूट्यूब के जो स्टूडेंट्स हैं, जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट नहीं है बट यूट्यूब स्टूडेंट्स हैं, उनको तो इसका बेनिफिट मिले। Question number 2 B, HB finance limited is considering to enter the computer leasing business. Sir HB finance limited जो है वो लीजिंग बिजनेस में है, कंप्यूटर लीज पे देते हैं। Mainframe computers can be purchased for rupee 2 lakh each and in turn be leased out at rupee 50,000 per year for 8 years with the initial payment occurring at the end of first year. Company जो है 2 लाख रुपए का एक कंप्यूटर खरीद सकती है, मेन फ्रेम कंप्यूटर है, और उसको लीज पे देगी तो लीज रेंट मिलेगा 50,000 रुपए और इसकी लाइफ जो है वो 8 साल की रहती है और पेमेंट आपको at the end of first year start होंगे। You may ignore taxes and depreciation, फिलहाल कहते हैं कोई टैक्स मत लेना, डेप्रिसिएशन मत लेना, ठीक है। पॉइंट नंबर 1 की सिंपल रिक्वायरमेंट क्या है, estimate the annual before tax expenses and internal rate of return for the company. Sir सबसे पहले हमें क्या कैलकुलेट करके देना है, आईआरआर कैलकुलेट करके देना है। Estimate the annual before tax expenses and internal rate of return for the company. तो इसका सॉल्यूशन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, क्योंकि सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में डिस्कस करते हैं। तो internal rate of return calculate करना है मेनली अगर मैं बात करूं तो, तो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न की मैं बात करूं तो सबसे पहले आप यहां पे देखो कि हर साल आपका जो कैश इनफ्लो होगा वो सेम होगा, हर साल जो आपका कैश इनफ्लो होने वाला है वो सेम होने वाला है। तो सर सेम होने वाला है तो आईआरआर के लिए हम सबसे पहले स्टेप में present value annuity factor at IRR calculate कर लेते हैं। फॉर्मूला होता है इनिशियल कैश आउटफ्लो अपॉन में annual cash inflow. Initial cash outflow purchase cost of computer आएगी 2 लाख, एनुअल कैश इनफ्लो मिलेगा आपको 50,000। तो sir present value annuity factor at IRR आएगा 4। ये 8 साल का है। जब आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर्स देखोगे, यहां पे गिवन नहीं है बट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा एज इट इज, तो आपको फैक्टर्स जरूर गिवन होंगे क्वेश्चन में इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर की जब हम टेबल देखते हैं तो हमें मिलता है 18% पे 4.078 और 19% पे आपको फैक्टर मिल जाते हैं 3.954, क्योंकि इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं 4 भी एग्जिस्ट करेगा। तो लो रेट हो जाएगा आपका 18% और हाई रेट हो जाएगा आपका 19%। और आईआरआर का फॉर्मूला होगा जब हर साल का कैश इनफ्लो सेम है उस सिचुएशन में low rate plus present value annuity factor at low rate minus present value annuity factor at IRR divided by present value annuity factor at low rate minus present value annuity factor at high rate multiply by difference in rate लिख दो या high rate minus low rate लिख दो, एक ही बात है। सर लो रेट है 18% प्लस इस पे फैक्टर है 4.078 जबकि हमें चाहिए 4, डिवाइडेड बाय लो रेट पे फैक्टर है 4.078 माइनस हाई रेट पे फैक्टर है 3.954 और डिफरेंस तो 1 ही है। इसको जब सॉल्व किया तो आंसर आया 18.63%। तो क्वेश्चन की पहली डिमांड यही है कि आपको आईआरआर कैलकुलेट करके देना है। ये estimate the annual before tax expenses, ये फिलहाल कुछ भी नहीं है, ये जस्ट प्रिंटिंग मिस्टेक मैं मान के चलूंगा, क्योंकि जो डेटा आपके पास गिवन है उसके हिसाब से अभी तो आप एनुअल बिफोर टैक्स एक्सपेंसेस कुछ कैलकुलेट कर ही नहीं सकते क्योंकि डेटा ही नहीं है अपने पास। तो आईआरआर कैलकुलेट हो गया। Second point, what should be the yearly lease payment charged by the company. चलो ये तो 50,000 रुपए कंपनी लीज रेंट चार्ज कर रही है, लेकिन कहते हैं कंपनी को क्या लीज रेंट चार्ज करना चाहिए अगर कंपनी चाहती है to earn a 20% annual compounded rate of return before expenses and taxes. तो सर बात यह है कि अभी अभी आपने बोला कि 18.63% इज द आईआरआर, मतलब कंपनी तो 18.63% का रिटर्न यहां से कमा पाएगी, लेकिन क्वेश्चन जानना चाहता है अगर कंपनी 20% का रिटर्न कमाना चाहे, अगर कंपनी 20% का रिटर्न कमाना चाहे तो फिर लीज रेट पेमेंट कितना चार्ज करे। तो सर इसके लिए आप एक स्टेटमेंट ऑफ एनपीवी बनाओ। स्टेटमेंट ऑफ एनपीवी में आप 5 कॉलम लेते हो, particulars, year, cash inflow, present value factor at the rate of 20%, क्योंकि आपको 20% का रिटर्न चाहिए, और लास्ट में आप एनपीवी लिख सकते हो यहां पे।
सबसे पहले आपको जीरो पीरियड में परचेज कॉस्ट इनकर करनी होती है जो कि 2 लाख है, और जीरो पीरियड का फैक्टर जो होता है वो हमेशा 1 होता है, तो ये तो 2 लाख रुपए का आउटफ्लो हो गया। लीज रेंट इस बार गलती से भी 50,000 मत ले लेना, क्योंकि अब आपको लीज रेंट कैलकुलेट करके देना है जिसपे आपको 20% का रिटर्न मिले। तो लीज रेंट आप यहाँ पे एक्स अज्यूम कर लो, जो कि आपको 1 से लेकर 8 साल तक मिलेगा, और 20% के 8 साल के जो एनुइटी फैक्टर होते हैं वो होते हैं 3.8372। तो ये आ गया 3.8372x। और जब भी हमें लीज रेंट कैलकुलेट करना होता है, जब भी हमें लीज रेंट कैलकुलेट करना होता है, हमें रेट ऑफ रिटर्न पता होता है, तो उस रेट ऑफ रिटर्न को अचीव करने के लिए आपको एनपीवी हमेशा जीरो रखना है। बस इसको सॉल्व कर लो, 2 लाख डिवाइडेड बाई 3.8372x, तो ये 52,121 आ जाएगा। ये तो श्योर ही था कि सर हमारा ये जो आंसर आएगा वो 50,000 से ज्यादा ही आएगा। क्यों सर? क्योंकि 50,000 जब आप ले रहे थे तब तो आप केवल और केवल 18.63% का ही तो रिटर्न कमा पा रहे थे। तो अगर आपको 20% रिटर्न कमाना है तो आपको रेंट तो ज्यादा चार्ज करना पड़ेगा। तो ऑफकोर्स ये पता था पहले से ही कि 50,000 से ज्यादा आंसर आएगा, जो कि एग्जैक्ट आंसर जो है वो 52,121 आएगा। This is the second requirement of the question. Third point, third point, third point, assume that the firm uses the straight line method of depreciation. अभी तक क्या चल रहा था? अभी तक बिफोर टैक्स बिफोर एक्सपेंसेस चल रहा था, क्योंकि कोई खर्चा कोई टैक्स गिवन ही नहीं था। पहले पॉइंट में भी यही था, दूसरे में भी यही था, लेकिन अब कहते हैं अज्यूम करो that the firm uses the straight line method of depreciation. तो सर ठीक है, 2 लाख रुपए को डेप्रिशिएट भी करना है, there is no salvage value, okay है। इस अब आपको खर्चे भी दे दिए, कहते हैं एनुअल एक्सपेंसेस 20,000 मान के चलो, टैक्स का रेट भी दे दिया 35% मान के चलो। Calculate the yearly lease payment in order to enable the firm to earn 20% after tax annual compounded rate of return. Sir अब मुझे फिर से 20% का ही रिटर्न चाहिए, लेकिन इस बार आपको डेप्रिसिएशन की टैक्स सेविंग भी कंसीडर करनी है, तो आपको हर साल 20,000 के खर्चे भी कंसीडर करने हैं और 35% का टैक्स रेट भी कंसीडर करना है। तो सर यही स्टेटमेंट दोबारा से बनाएंगे एनपीवी का, बाकी डेटा भी कंसीडर करते हुए। तो थर्ड पॉइंट में फिर से स्टेटमेंट ऑफ एनपीवी बनाएंगे, particulars, year, cash flow, present value factor at the rate of 20% और एनपीवी। सबसे पहले तो परचेज कॉस्ट वही कॉपी कर लो पीछे से, जीरो पीरियड में 2 लाख, जीरो पीरियड का फैक्टर हमेशा 1 होता है, तो ये तो आपका 2 लाख रुपए का आउटफ्लो हो गया, 2 लाख रुपए का आउटफ्लो हो गया। इसके बाद अब आपको डेप्रिसिएशन भी लेना है स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंगली। सर 2 लाख रुपए का आपका कंप्यूटर है, 8 साल इसकी लाइफ है, तो हर साल 25,000 रुपए का डेप्रिसिएशन आ गया। हमें डेप्रिसिएशन नहीं, उसकी टैक्स सेविंग चाहिए, तो उस 25,000 का 35% हर साल आपको 8,750 रुपए की टैक्स सेविंग होगी।
दो लाख डिवाइड बाई आठ डेप्रिसिएशन आया, उसका पैंतीस परसेंट टैक्स सेविंग आई, आठ हजार सात सौ पचास रुपए आपको टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन होगी हर साल। तो आठ साल के फैक्टर अप्लाई कर दो, three point eight three seven two, it will be three three five seven six. Purchase cost आपका आउटफ्लो था तो नेगेटिव रख दिया, टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन अपना बेनिफिट है तो प्लस में रख दिया। इसके बाद क्वेश्चन है हर साल आपको खर्चे करने हैं बीस हजार रुपए के, तो सर एनुअल एक्सपेंस बीस हजार के होंगे, हर साल होंगे तो इस पे आठ साल का फैक्टर अप्लाई कर दो, और ये खर्चा है तो नेगेटिव में लिख दिया seven six seven double four, बीस हजार into three point eight three seven two seventy six seven forty four. अगर आप खर्चा करोगे तो उस पर टैक्स सेविंग भी क्लेम करोगे, तो सर अगर खर्चा किया तो उस पर टैक्स सेविंग भी क्लेम कर लो आठ साल तक। टैक्स का रेट पैंतीस परसेंट चल रहा है तो बीस हजार रुपए का अगर खर्चा है तो उसका पैंतीस परसेंट सात हजार रुपए आपको टैक्स सेविंग मिलेगी। आठ साल तक मिलेगी तो फैक्टर वही three point eight three seven two, seven thousand into three point eight three seven two, twenty six eight sixty. Sir ये टैक्स सेविंग है तो बेनिफिट है तो पॉजिटिव में लिख दो। अब क्वेश्चन जानना चाहता है लीज रेंट कितना चार्ज करोगे, तो सर वो निकालना है तो लीज रेंट एक्स एज्यूम कर लो आठ साल तक, फैक्टर आठ साल के अप्लाई कर दो three point eight three seven two, तो x into three point eight three seven two, it will be three point eight three seven two x positive, क्योंकि लीज रेंट आपको रिसीव होगा। लेकिन जब आप लीज रेंट रिसीव करोगे तो आपने उस पर टैक्स भी पे करना पड़ेगा पैंतीस परसेंट के हिसाब से, तो tax paid on lease rent आठ साल तक एक्स का पैंतीस परसेंट पॉइंट थ्री फाइव एक्स, आठ साल है तो फैक्टर भी एट ईयर्स के अप्लाई होंगे three point eight three seven two, तो point three five x into three point eight three seven two, it will be one point three four three zero two x. ये सर पेड करना है, आउटफ्लो है तो नेगेटिव में लिख दिया। और जैसा कि मैंने कहा कि जब हमें बोला जाता है इतना परसेंट रेट ऑफ रिटर्न चाहिए तो एनपीवी आपको जीरो कंसीडर करना है। बस इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो। इस इक्वेशन में दो लाख रुपए नेगेटिव है, पॉजिटिव है three three five seven six, negative है seven six seven double four, positive है टू सिक्स एट सिक्स जीरो। तो सर वैल्यू के नाम पे ही आया two one six three zero eight, two one six three zero eight value के नाम पे। और x की फॉर्म में अगर बात करें तो सर x है आपका three point eight three seven two positive, positive minus one point three four three zero two negative, तो ये आ जाएगा two point four nine four one eight. बस two one six three zero eight को डिवाइड करो two point four nine four one eight से, तो it will be eighty six seven twenty five, eighty six seven twenty five आप लीज रेंट चार्ज करोगे तो आपको बीस परसेंट का आफ्टर टैक्स इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन वगैरह सब कुछ कवर करने के बाद रेट ऑफ रिटर्न जनरेट हो जाएगा।
और फोर्थ रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन में, further assume that computer has a resale value of 40,000। Sir सब कुछ वही है, एक आइटम और ऐड कर दिया रीसेल वैल्यू, तो फिर डिटरमाइन द लीज पेमेंट क्या होगा, वही 20% का आपको रेट ऑफ रिटर्न चाहिए। तो अब मैं सारी की सारी कैलकुलेशन दोबारा करूं वो तो समझदारी वाली बात नहीं होगी, मैंने करके दिखाई है वो अलग बात है, बट आप डायरेक्ट कैलकुलेशन भी कर सकते हो। क्यों सर, क्यों कर सकता हूं मैं डायरेक्ट कैलकुलेशन? क्योंकि ये काफी सारी फिगर जो है वो सेम रहनी है, जैसे purchase cost, tax saving on depreciation change हो जाएगा। अब मुझे तो क्या कॉपी पेस्ट करनी थी स्लाइड, इस वजह से मैंने पूरा पूरा आंसर दे दिया, लेकिन आप चाहो तो एग्जाम में क्या कर सकते हो, परचेज कॉस्ट सेम रहेगी, एनुअल एक्सपेंस सेम रहेंगे, tax saving on expense same रहेंगे, सर लीज रेंट जो है वो भी एक्स की फॉर्म में इतना ही रहेगा, ये भी एक्स की फॉर्म में इतना ही रहेगा। फर्क आएगा एक तो टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन में, क्योंकि अब 2 लाख नहीं कंसीडर किए जाएंगे ना, अब आप 2 लाख माइनस चालीस हजार डिवाइडेड बाई एट इंटू पैंतीस परसेंट करके कैलकुलेशन करोगे, 2 लाख माइनस चालीस हजार डिवाइड बाई एट इंटू पैंतीस परसेंट कैलकुलेशन करके करोगे तो ये फिगर चेंज हो जाएगी। साथ में अब आपको रीसेल वैल्यू भी मिल रही है 40,000 की, तो लास्ट में आपको साल्वेज वैल्यू भी लिखनी पड़ेगी यहाँ पे एट्थ ईयर में 40,000 रुपए, और ये एट्थ ईयर है केवल, तो एट्थ ईयर का फैक्टर अप्लाई हो जाएगा 9303। टोटल तो जीरो करना ही है, अकॉर्डिंगली फिर से आप सॉल्व करोगे तो आपको एक्स मिलेगा 85688 का लीज रेंट आपको चार्ज करना चाहिए। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूंगा फोर्थ पॉइंट जो है उसमें आप स्मार्ट वर्क कर सकते हो, केवल और केवल टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन निकालो और जो रीसेल वैल्यू है उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालो, बाकी सारी फिगर आप पीछे से पिक करो, दो फिगर अलग से जो निकालिए वो पिक करो, अकॉर्डिंगली इक्वेशन बना के आप अपना आंसर दे सकते हो। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, हम अपनी क्लासेस में आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस करते हैं। जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट है वो तो अपने नोट्स में जाके ही देखिए, वहीं से कर लीजिए, और जो यूट्यूब स्टूडेंट्स हैं वो आप ऑफकोर्स यहां से बेनिफिट लेते रहिए। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ बढ़ोगे तो क्वेश्चन नंबर 3 में भी दो पार्ट किए गए, मतलब एसएफएम में ऐसा देखा जा रहा है हर क्वेश्चन के दो दो पार्ट ही किए जा रहे हैं। अभी तक जो नया पैटर्न चल रहा है एग्जाम में उसमें 14 मार्क्स का एक सिंगल क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, तो एक्सपेक्टेड हमें यही है दिसंबर 24 में भी आपको हर एक क्वेश्चन में दो दो part, that is seven seven marks के क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 को अगर एनालाइज किया जाए तो सर इसका जो पार्ट ए है वो आपको, वो आपको इवेल्युएशन ऑफ रिस्की प्रपोजल में से डिसीजन ट्री का क्वेश्चन देखने को मिल रहा है।
और पार्ट बी की अगर मैं बात करूं तो ये आपको इक्विटी वैल्यूएशन में से क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और नॉर्मली एग्जाम में भी ऐसा ही देखने को मिल रहा है कि क्वेश्चन नंबर थ्री का जो पार्ट ए है वो आपको evaluation of risky proposal for investment decision में से, और जो पार्ट बी है वो आपको इक्विटी वैल्यूएशन में से देखने को मिल रहा है। पिछले दो अटेम्प्ट में ऐसा ही देखा गया। Question number three A, a firm has an investment proposal requiring an outflow चाहिए चालीस हजार का, आउटफ्लो करना है चालीस हजार का। The investment proposal is expected to have two years economic life with no salvage value. Sir दो साल की लाइफ है, चालीस हजार का इन्वेस्टमेंट है, साल्वेज वैल्यू नहीं है। In year one there is a point four probability that cash inflow after tax will be पच्चीस हजार and zero point six probability that cash inflow after tax will be thirty thousand. Sir first year में कैश इनफ्लो पच्चीस हजार का हो सकता है या तीस हजार का होगा। पच्चीस हजार का होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर है, थर्टी थाउजेंड होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट सिक्स है। The probabilities assigned to cash inflow after tax for the year two are as follows. Year two में कैश इनफ्लो कितना होगा? तो सर अगर कैश इनफ्लो फर्स्ट ईयर में पच्चीस हजार हुआ, अगर फर्स्ट ईयर में कैश इनफ्लो पच्चीस हजार हुआ तो सेकंड ईयर में कैश इनफ्लो बारह हजार हो सकता है जिसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू है, सोलह हजार भी हो सकता है जिसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री है, और ट्वेंटी टू थाउजेंड हो सकता है इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है। अगर, अगर फर्स्ट ईयर में कैश इनफ्लो आपका तीस हजार हुआ तो फिर सेकंड ईयर में आपको बीस हजार का कैश इनफ्लो हो सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर है, पच्चीस हजार का हो सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है, और तीस हजार का हो सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन है। मतलब सेकंड ईयर का कैश इनफ्लो फर्स्ट ईयर के इनफ्लो पे डिपेंड करेगा। The firm uses 12% discount rate for this type of investment. Question की पहली डिमांड है construct a decision tree for the proposed investment project. Sir आपको एक डिसीजन ट्री बना के देना है, तो ऑलरेडी आपके लिए आंसर तैयार करा हुआ है, आंसर नंबर थ्री ए। ये सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में आपको करवाते हैं बच्चों को, बस फर्क यह है कि हम जो करवाते हैं बाकी सारी फिगर सेम थी, ये 12% की बजाय हमने 10% डिस्काउंट रेट के हिसाब से करवाया हुआ है, जबकि यहाँ पे 12% के अकॉर्डिंगली है। तो इसका सॉल्यूशन आपके लिए ऑलरेडी तैयार करा हुआ है। सर सबसे पहले तो आपको डिसीजन ट्री बनाना है for the proposed investment decision. अगर आपको डिसीजन ट्री बनाना है तो डिसीजन ट्री आपके लिए तैयार है। सबसे पहले आपको कैश आउटफ्लो करना है चालीस हजार का।
अगर आप ये कैश आउटफ्लो करते हो तो फर्स्ट ईयर में पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है कि आपको पच्चीस हजार रुपए मिलेगा, पॉइंट सिक्स प्रोबेबिलिटी आपको तीस हजार मिलेगा। पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है पच्चीस हजार मिलेगा, पॉइंट सिक्स प्रोबेबिलिटी है तीस हजार मिलेगा। अगर पहले साल में पच्चीस हजार मिला तो सेकेंड ईयर में बारह सोलह बाईस हो सकता है, प्रोबेबिलिटी point two, point three, point five है। पॉइंट टू प्रोबेबिलिटी है बारह हजार मिलने की, पॉइंट थ्री प्रोबेबिलिटी है सोलह हजार मिलने की, पॉइंट फाइव प्रोबेबिलिटी है बाईस हजार मिलने की। अगर तीस हजार मिला फर्स्ट ईयर में तो फिर बीस हजार की प्रॉब्लम, बीस हजार मिल सकता है सेकंड ईयर में, प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर, पच्चीस हजार मिलेगा पॉइंट फाइव और थर्टी थाउजेंड मिलेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन है। तो पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है बीस हजार आने की, पॉइंट फाइव प्रोबेबिलिटी है पच्चीस हजार की, पॉइंट वन प्रोबेबिलिटी है तीस हजार। सर ये जो लास्ट में आते हैं इनको ब्रांचेस बोला जाता है। जैसे यहाँ पे पाथ नंबर लिखा हुआ है, आप पाथ नंबर लिख दो या ब्रांच नंबर लिख दो। Branch number one, branch number two, branch number three, branch number four, क्योंकि पेड़ों की जैसे ब्रांच होती है वैसे ये डिसीजन ट्री की ब्रांचेज है, छह ब्रांचेस, छह ब्रांचेज है, ठीक है। तो क्वेश्चन की सेकंड डिमांड है, ये जो जॉइंट प्रोबेबिलिटी निकाली है ये आगे के लिए जरूरत पड़ती है, तो बता देता हूं ये जॉइंट प्रोबेबिलिटी कैसे निकलती है। सर ये जो प्रोबेबिलिटी होती है और ये जो प्रोबेबिलिटी होती है इसको मल्टीप्लाई करके जॉइंट प्रोबेबिलिटी निकलती है। Point four into point two, point four into point three, point four into point five. Similarly point six into point four, point six into point five, point six into point one. और ये जो जॉइंट प्रोबेबिलिटी का टोटल होता है ये हमेशा वन होना चाहिए, वन ही होता है। अगर नहीं आ रहा इसका मतलब आपने कहीं ना कोई कैलकुलेशन मिस्टेक करी है। सेकंड पॉइंट में क्वेश्चन की डिमांड है compute the net present value that the project will yield if worst outcome is realised. Sir अगर आउटकम हुआ वर्स्ट, वर्स्ट आउटकम का मतलब क्या है? सर वर्स्ट आउटकम का मतलब यह है कि पच्चीस हजार रुपए आपको फर्स्ट ईयर में मिले और सेकंड ईयर में आपको बारह हजार मिले, ये वर्स्ट सिचुएशन है, ये वर्स्ट सिचुएशन है। तो कहते हैं compute the NPV that the project will yield if worst outcome is realised and compute the probability of occurrence of this NPV. और ये वर्स्ट एनपीवी जनरेट होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है? तो देखो इसके लिए आप यहां पे एक स्टेटमेंट ऑफ एनपीवी बनाओगे। The decision tree given above shows that there are six possible outcomes. Sir ये जो छह ब्रांचेज है वो each represent by a path. The net present value of each path at 12% discount rate is given below. क्योंकि 12% का आपके पास यहां पे फैक्टर गिवन था, तो हम यहां पे क्या करें, छह के छह पाथ कंसीडर कर लिए।
छह के छह पाथ कंसीडर कर लिए। अब हालांकि हमें वर्स्ट सिचुएशन जो है पता है कि सर ये वाली वर्स्ट सिचुएशन है, बट फिर भी हम कैलकुलेट कर रहे हैं छह के छह path. Cash inflow year one into discount factor year one. Sir first year में, फर्स्ट ईयर में पहले जो तीन पाथ है, पहले जो तीन पाथ है उसमें तो पच्चीस हजार रुपए का कैश इनफ्लो रहेगा। पहले जो तीन पाथ है उसमें तो पच्चीस हजार रुपए का कैश इनफ्लो रहेगा। फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर का फैक्टर लगा दिया बारह परसेंट का, तो ये आपका present value of cash inflow आ गई, present value of cash inflow आ गई पहली तीन पाथ की, पहले तीन पाथ की। सिमिलरली फोर फाइव सिक्स पाथ जो है इसमें फर्स्ट ईयर का कैश इनफ्लो तीस हजार होगा, तीस हजार होगा, और ये फैक्टर अप्लाई कर दिए फर्स्ट ईयर के, तो ये present value of cash inflow आ गया फर्स्ट ईयर का। तो फर्स्ट ईयर में या तो ये कैश इनफ्लो होने वाला है या ये होने वाला है, छह ब्रांचेस के अकॉर्डिंगली अलग अलग। अब आप लो सेकंड ईयर का, क्योंकि सेकंड ईयर में अलग कहानी है। Cash inflow in year two multiply by discount factor year two. Sir second year जो है उसमें, सेकंड ईयर जो है उसमें बारह हजार, सोलह हजार, बाईस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार या तीस हजार ये कैश इनफ्लो आने वाला है। तो ये कॉपी कर लिए बारह हजार, सोलह हजार, बाईस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार और तीस हजार। इस पे सेकंड ईयर का फैक्टर लगा दो, सेकंड ईयर का फैक्टर लगा दो, मल्टीप्लाई कर लोगे आपको present value of cash inflow second year की पता चल गई। बस दोनों को ऐड कर लो, twenty two three twenty three plus nine five double six, twenty two three twenty three plus twelve seven fifty five, twenty two thousand three hundred twenty three plus seventeen thousand five thirty eight, twenty six thousand seven eighty seven plus fifteen thousand nine forty four, twenty six six seven eighty seven plus nineteen nine thirty, twenty six thousand seven eighty seven plus twenty three nine one six. Sir ये टोटल कैश इनफ्लो आ गया। आउटफ्लो जो है वो तो सिंगल ही है चालीस हजार रुपए का, आउटफ्लो तो चालीस हजार रुपए का सिंगल ही है, तो आउटफ्लो लिख दो। और जब आप present value of cash inflow में से आउटफ्लो माइनस करोगे आपको आपका एनपीवी मिल जाता है। और आप देख सकते हो आपका जो एनपीवी है वो ऑफकोर्स पहले केस में वर्स्ट होगा, जो कि पता ही था कि पहले केस में ही वर्स्ट होगा, क्योंकि वहीं पे आपको पहले साल में कम से कम और दूसरे साल में कम से कम कैश इनफ्लो देखने को मिल रहा था। तो इसके बेसिस पे सिंपल आप क्या कहोगे, इसके बेसिस पे आप सिंपल क्या कहोगे सर, आप कहोगे if the worst outcome is realised NPV कितना होगा, एनपीवी होगा आपका आठ हजार एक सौ ग्यारह नेगेटिव। ये देखो ये वाला।
और क्वेश्चन ने कहा था इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी आप यहां से देख लो, 8% प्रोबेबिलिटी थी इस वाले पाथ की। इस वाले पाथ की प्रोबेबिलिटी कितनी थी? 8%। तो the probability of occurrence of this NPV is 8%। इस तरीके से आपको सेकंड पॉइंट का आंसर देना है। जो थर्ड पॉइंट है वो कहते हैं determine the best occurrence and the probability of that occurrence. Sir best occurrence ये होगा कि पहले साल में 30,000 मिल जाए और दूसरे साल में 30,000 मिल जाए, यही तो हाईएस्ट है। मतलब जो सिक्स्थ पाथ था आपका, एक तरीके से वो आपको बेस्ट एनपीवी कैलकुलेट करके बता रहा था, 10,703, ये बेस्ट एनपीवी है। तो आप कहोगे the best outcome will be path 6, जब आपका एनपीवी हाईएस्ट है 10,703, वो भी पॉजिटिव। सर सिक्स्थ पाथ की प्रोबेबिलिटी क्या है वो यहां से देख लो, 6% प्रोबेबिलिटी है सिक्स पाथ की, तो सर 6% प्रोबेबिलिटी है कि आपको बेस्ट आउटकम जनरेट होगा। और जो फोर्थ पॉइंट है कहते हैं analyse whether project be accepted, क्या हमें प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सर इसके लिए आपको स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा एक्सपेक्टेड एनपीवी का। ज्यादा कुछ नहीं करना इसके अंदर, पाथ ले लो 6 जो आपने बनाए थे, 6 पाथ जो आपने बनाए थे वो ले लो, 6 पाथ का जो एनपीवी निकाला था वो कॉपी कर लो, minus eight triple one, minus four nine double two, minus one thirty nine, positive two seven three one, six seven one seven, ten seven zero three. और सर इनको जस्ट आपने क्या करना है, आपने इसको जॉइंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके समअप करना है। जॉइंट प्रोबेबिलिटी जो यहां पे निकाली थी इनसे मल्टीप्लाई करके इसका समअप कर लोगे, आपको आपका एक्सपेक्टेड एनपीवी मिल जाएगा 2045.4। तो पॉजिटिव एनपीवी है तो ऑफकोर्स आपको प्रोजेक्ट में पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में करते हैं विद एक फिगर चेंज केवल। हमारे नोट्स में ये 10% फैक्टर के अकॉर्डिंगली करवाया हुआ है, क्वेश्चन में यहाँ पे 12% के अकॉर्डिंगली दे दिए, बाकी जीरो डिफरेंस इसमें देखने को मिल रहा था। Next question, question number 3 B, again similar question जो हम अपने नोट्स में कवर करवाते हैं आपको। फॉर द फर्स्ट 4 इयर्स, पहले 4 साल, India incorporated is assumed to grow at a rate of 10%। Sir पहले 4 साल ग्रोथ रेट रहेगा 10%, लेकिन after 4 years the growth rate of dividend is assumed to decline linearly to 6%। Sir linearly का मतलब होता है अचानक से नहीं, एक एक परसेंट करके गिरेगा, मतलब 10 से 9 आएगा, 9 से 8 आएगा, 8 से 7 आएगा, 7 से 6 आएगा। फिर after 7 years it is assumed to grow at a 6% infinitely. जब ये सेवंथ ईयर में 6% आ जाएगा उसके बाद ये हमेशा 6% चलेगा।
नेक्स्ट ईयर का जो डिविडेंड रहेगा वो दो रुपए पर शेयर रहेगा, आपको डी वन बता दिया है। And the required rate of return जो है वो चौदह परसेंट का है। आपको स्टॉक की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो सर सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में करवाते हैं आपको विदाउट एनी फिगर चेंज, जिसकी वजह से एज इट इज हमारे पास आंसर इसका अवेलेबल है। आंसर नंबर थ्री भी सर सबसे पहले तो आप ग्रोथ रेट डिसाइड कर लो क्या होगी। क्वेश्चन ने कहा पहले चार साल दस परसेंट, तो ग्रोथ एक से लेकर चार साल तक आपकी दस परसेंट रहने वाली है, लेकिन ये अचानक से छह परसेंट नहीं आएगी, ये लीनियरली सिक्स परसेंट पे आएगी। तो दस से नौ पे आएगी, नौ से आठ पे आएगी, आठ से सात पे आएगी और सात से छह पे आएगी। तो चार साल तक ये हो गया, तो next year will be fifth year, then sixth year, then seventh year. और क्वेश्चन ने कहा after seven year, after seven year मतलब आठवें साल से ये छह परसेंट आ जाएगी। तो ग्रोथ रेट आठवें साल से छह परसेंट होगी और छह परसेंट ये आगे चलती रहेगी। तो इसके बेसिस पे आप इजीली अपने डिविडेंड्स कैलकुलेट कर सकते हो। आपको डी वन दो रुपए दे दिया था, डी वन दो रुपए दे दिया था, पहले चार साल तक दस दस परसेंट से बढ़ाओ, दो रुपए को दस परसेंट से बढ़ाएंगे two point two, next year दो रुपए बीस पैसे को दस परसेंट से बढ़ाएंगे टू पॉइंट फोर टू, फिर दस परसेंट से बढ़ाएंगे टू पॉइंट फोर टू को तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स टू। इसके बाद पांचवें साल में नौ परसेंट बढ़ाना है तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स टू को नौ परसेंट से बढ़ाएंगे, it will be two point nine zero two. Sixth year में ये आठ परसेंट से बढ़ाएंगे टू पॉइंट नाइन जीरो टू को, it will be three point one three four. Next year में इसको सेवन परसेंट से बढ़ाएंगे, three point one three four plus seven percent, it will be three point three five three. कुछ इस तरीके से ये चलेगा। आठवें साल का भी आप कैलकुलेट करके यहां पे छोड़ सकते हो, बट मैंने आगे कैलकुलेट किया है। तो इसी के बेसिस पे हम statement of value of stock बनाना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले हम टाइम पीरियड लिखते हैं, देन कैश फ्लो लिखते हैं, present value factor at the required rate of return जो कि चौदह परसेंट गिवन है, और जब आप सी को पीवीआईएफ से मल्टीप्लाई करोगे आपको वैल्यू ऑफ स्टॉक मिलेगी। इसमें क्या होने वाला है, आपको पहले सात साल तक तो डिविडेंड रिसीव होंगे, तो ये जो डिविडेंड आपने कैलकुलेट किए वो कॉपी कर लो। One two seven year, one two three four five six seven, ये तो सात साल के डिविडेंड आप रिसीव करोगे, पीछे से कॉपी कर लो। देन हम सेवंथ ईयर के एंड में जो पी जीरो होता है, सेवंथ ईयर के एंड में जो वैल्यू होती है, जिसको आप उस टाइम पे जाके पी जीरो बोलोगे, बट आज के हिसाब से तो वो सेवंथ ईयर का प्राइस है, तो हम पी सेवन कैलकुलेट करते हैं। हम क्या करते हैं, हम पी सेवन कैलकुलेट करते हैं। पी सेवन सर जब आप पी जीरो कैलकुलेट करते हो तो डी वन लेते हो, तो अगर आपको पी सेवन कैलकुलेट करना है तो डी एट लेना पड़ेगा। तो फॉर्मूला होगा डी एट अपॉन में K minus growth rate of eighth year. Dividend eighth year का मैंने कैलकुलेट कर लिया क्योंकि सेवंथ ईयर का डिविडेंड आपने निकाला था थ्री पॉइंट थ्री फाइव थ्री और एट्थ ईयर में ये छह परसेंट बढ़ेगा तो ये थ्री पॉइंट फाइव फाइव फोर हो जाएगा। डिवाइड बाई के ई क्वेश्चन में चौदह परसेंट का गिवन ही था, और ग्रोथ आपकी है 6% की एट्थ ईयर से, तो इसको सॉल्व किया तो वैल्यू होगी इसकी 44.425 जो आपको सेवेंथ ईयर के एंड में यहां पे कंसिडर करनी है। फैक्टर लिख लो 14% के अकॉर्डिंगली, मल्टीप्लाई करके आपको आपका आंसर वैल्यू ऑफ स्टॉक मिल जाएगा, दैट विल बी 28.7, 28.7। बिल्कुल सेम तरीके का क्वेश्चन आपको लास्ट अटेम्प्ट जून 2024 में एग्जाम में भी पूछा गया था, फिगर चेंज के साथ। 7 मार्क्स की वेटेज थी सर। बिल्कुल सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में ऑलरेडी आपको करवा चुके थे। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं तो सर क्वेश्चन नंबर 4 का ए पार्ट फिर से आपको इक्विटी वैल्यूएशन में से ही दिया गया, स्टॉक वैल्यूएशन में से ही दिया गया, और बी पार्ट जो आपको म्यूचुअल फंड में से दिया गया। बट मैं यहां पे आपको क्लियर करना चाहूंगा कि ये जो 4ए का पार्ट है, ये एग्जाम में अगर मैं बात करूं तो पिछले 3 एग्जाम मैंने देखे हैं जो न्यू सिलेबस के हुए हैं, उसके अंदर 4ए जो है वो इक्विटी वैल्यूएशन की बजाय बॉन्ड वैल्यूएशन का क्वेश्चन पूछा गया। यहां पे माइनस का फर्क ये है, मॉडल क्वेश्चन पेपर में यहां पे इक्विटी वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, बट पीछे के जो 3 पेपर हैं उन तीनों ही पेपर में क्वेश्चन नंबर 4ए जो था वो बॉन्ड वैल्यूएशन का था। तो यहां पे आपको एक माइनस सा डिफरेंस एग्जाम में दिसंबर 24 में देखने को मिल सकता है कि सर हो सकता है, हो सकता है कि इंस्टीट्यूट दिसंबर 24 से एक चेंज लाना चाह रहा हो कि बॉन्ड वैल्यूएशन की बजाय इक्विटी वैल्यूएशन का ही क्वेश्चन यहां पे पूछना चाह रहा हूं, बट मुझे ऐसा लगता नहीं है। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि एमक्यूपी में उन्होंने यहां पे 4ए में जरूर यहां पे इक्विटी वैल्यूएशन का क्वेश्चन पूछ लिया है, बट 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 एग्जाम में आपको क्वेश्चन नंबर 4ए शायद मुझे जो लगता है बॉन्ड वैल्यूएशन ही देखने को मिले। बाकी देखते हैं इंस्टीट्यूट क्या करता है। और 4बी की बात करें तो mutual fund, sir yes mutual fund का हमें एग्जाम में एक क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है जो कि नॉर्मली 4बी ही देखने को मिलता है। Next question, question number 4A, Akai's limited latest annual dividend of rupee 1.25 a share was paid yesterday and maintained its historical 7% annual rate of growth. Sir company है अकाई लिमिटेड, उन्होंने लेटेस्ट एनुअल डिविडेंड पे कर दिया है, कर दिया है तो इसका मतलब ये डी जीरो को इंडिकेट करता है, और हिस्टोरिक ग्रोथ रेट है इनका 7%, वो ये मेंटेन करेंगे तो आपको ग्रोथ रेट भी यहाँ पे 7% का पता लग रहा है। You plan to purchase the stock today, आप इस कंपनी का स्टॉक खरीदना चाह रहे हो आज, because, because you believe that the dividend growth rate will increase to 8% for the next 3 years. अगले 3 साल तक 8% से बढ़ेगा। हिस्टोरिकल ग्रोथ रेट 7% था, बट आगे ये 8% से बढ़ेगा।
तीन साल तक, and the selling price of the stock will be rupee forty per share at the end of that time. और जब ये तीन साल खत्म होंगे तब आपके शेयर का प्राइस चालीस रुपए आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में कराते हैं, तो एज इट इज हमारे पास इसका आंसर अवेलेबल था। अगर आप हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट हो, पेड स्टूडेंट हो, आपके पास इस वीड-, इसका आंसर ऑलरेडी वीडियो में अवेलेबल है, और अगर आप यूट्यूब स्टूडेंट हो तो ऑफकोर्स यहां पे बेनिफिट लीजिए। Calculate how much should you be willing to pay for the share if you require twelve percent return. अगर आप बारह परसेंट की रिटर्न इससे चाहते हो तो आज कितना पे करने को तैयार होगे? तो सर सिंपल आपको प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करके देनी है इस शेयर की, इस स्टॉक की प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करके देनी है शेयर स्टॉक की, जैसे आपने पिछले क्वेश्चन में भी करके दी थी। तो हेडिंग पुट कर दी मैंने आंसर नंबर फोर ए। ऑलरेडी हमारे पास इसका आंसर अवेलेबल ही था क्योंकि सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सर डी जीरो एक रुपए पच्चीस पैसा था, डी जीरो एक रुपए पच्चीस पैसा था। ग्रोथ जो है वो एक से लेकर तीन साल तक आठ परसेंट रहनी है और उसके बाद उसके शेयर का प्राइस आपको चालीस रुपए देखने को मिलेगा। तो ग्रोथ एक से लेकर तीन साल तक आठ परसेंट रहेगी और तीसरे साल के एंड में इस शेयर का प्राइस आपको चालीस रुपए देखने को मिलेगा। जो आपको रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो बारह परसेंट की चाहिए। अगर वन पॉइंट टू फाइव आपका डी जीरो था तो आठ आठ परसेंट ऐड करके D one, D two, D three निकाल लो। वन पॉइंट टू फाइव में आठ परसेंट ऐड करोगे one point three five, then one point three five में आठ परसेंट ऐड करोगे one point four five eight, then one point four five eight में आठ परसेंट ऐड करोगे one point five seven five. Sir dividend भी है, पी थ्री भी है, वैल्यू निकाल दो, सिंपल सी बात है। तो statement of value of stock, T time period, C cash flow, present value factor बारह परसेंट के, C into present value factor करोगे आपको आपका पहले पॉइंट का आंसर मिल जाएगा। पहले तीन साल में आप डिविडेंड रिसीव करोगे one point three five, one point four five eight, one point five seven five और तीसरे साल के एंड में चालीस रुपए रिसीव करोगे। तो ये हो गया आपका स्टेज वन और इसको बोला जाता है स्टेज टू। अगर टू स्टेज मॉडल बोला जाए तो इसको कुछ इस तरीके से बोला जाता है, ये स्टेज वन हो गई, ये स्टेज टू हो गई। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर बारह परसेंट के लिख लो, सी को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करके आपको आपका आंसर मिल गया, आपको आपका आंसर मिल गया। Sir point number two, compute the maximum price you should be willing to pay for the stock if you believe that the eight percent growth rate can be maintained indefinitely.
आप जो कह रहे हो भाई 8% 3 साल तक, आप कहते हो 3 साल तक नहीं, 8% हमेशा के लिए 8% ही रहेगा और रेट ऑफ रिटर्न आपको 12% ही चाहिए। तो सर इसके लिए तो आपको स्टेटमेंट बनाने की जरूरत ही नहीं है, आप सीधा सीधा अपना फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, P zero is equal to D one upon में K E minus G. D one कितना सर, डी वन आपने निकाला था 1.35 डिवाइड बाई के ई आपके पास 12% है, growth rate single growth rate 8% हमेशा चलेगा तो 33.75 आ जाएगा, क्योंकि जब सिंगल ग्रोथ रेट होता है तो उस सिचुएशन में तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई कर ही सकते हो। इसके बाद पॉइंट 3 की बात करें तो कहते हैं if the 8% rate of growth is achieved, 8% growth हमने अचीव कर लिया, what will be the price at the end of year 3 assuming the condition in part 2। क्योंकि पार्ट 1 जो था उसमें तो 40 रुपए पर शेयर था, कहते हैं अगर पार्ट 2 की कंडीशन को ध्यान में रखते हुए प्राइस निकाला जाए तो थर्ड ईयर के एंड में क्या प्राइस होगा। सर आपने अभी अभी पी जीरो निकाला है, मतलब आज का प्राइस निकाला है, तो उसको पी थ्री पे अकॉर्डिंगली निकाल लो। अगर आप पी थ्री के अकॉर्डिंगली निकालोगे, अगर आप पी थ्री के अकॉर्डिंगली निकालोगे तो सर अगर आपको पी थ्री निकालना है तो डी लेना पड़ेगा 4, डी फोर अपॉन में के ई माइनस जी। डी थ्री कितना था आपका सर, डी थ्री था आपका one point seven, five seven five, one point five seven five, उसको 8% से बढ़ा लो, डी फोर आ जाएगा, डिवाइड बाई के ई माइनस जी तो सेम रहेगा, तो अकॉर्डिंगली आपको आपके शेयर का प्राइस तीसरे साल के एंड में 42.525 देखने को मिलेगा। आप चाहो तो ये जो 33.75 का जो प्राइस था इसको भी बढ़ा सकते हो, जैसे 33.75 था, एक बार 8% से बढ़ा लो P1 आ जाएगा, फिर 8% से बढ़ा लोगे P2 आ जाएगा, फिर 8% से बढ़ा लोगे P3 आ जाएगा। 42.5 अप्रॉक्स अप्रॉक्स सेम आएगा, एक दो पैसे का डिफरेंस आपको ड्यू टू फ्रैक्शन देखने को मिल सकता है। तो दो ऑप्शन है, या तो P3 का फॉर्मूला लगा लो या इसी में 8-8% तीन बार ऐड कर लोगे तो P3 पे आप पहुंच जाओगे। बस इतना सही आंसर था क्वेश्चन नंबर 4A तो 7 मार्क्स के लिए। इजी क्वेश्चन था, ऑलरेडी क्लासेस में करवाया हुआ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है question number 4B, that is from mutual fund, that is from mutual fund. Next question, question number 4B, Mister Z has invested in the 3 mutual funds as per the following details, mutual fund X, mutual fund Y and mutual fund Z. कितना कितना इन्वेस्ट किया है? तो सर X में 2 लाख रुपए, Y में 4 लाख रुपए और Z में 2 लाख। कब इन्वेस्ट किया? तो net asset value at the time of purchase था 10.3, तो आप 2 लाख डिवाइड बाई 10.3 करके नंबर ऑफ यूनिट्स कैलकुलेट कर सकते हो। 4 लाख डिवाइड बाई 10.10 और 2 लाख डिवाइड बाई 10 करके number of unit of X Y Z पर, कितनी परचेज करी वो कैलकुलेट कर सकते हो। अब क्या हुआ, आपको डिविडेंड रिसीव्ड हुआ अप टू 31 मार्च 2023, इतना इतना आपको डिविडेंड मिल गया।
और एनएवी जो था वो 31 मार्च 2023 को यहां पे कम हो गया, यहां पे भी कम हो गया और यहां पे बढ़ गया। इफेक्टिव यील्ड पर एनम अगर बात करोगे एज ऑन 31 मार्च 2023 तो 9.66, म्यूचुअल फंड में ये जो 11.66 लिखा हुआ है ये माइनस 11.66 है, ध्यान रखना, और जेड में ये 24.15 है। अज्यूम करो एक साल का मतलब 365 दिन। Mister Z has misplaced the document of his investment. Sir mister Z जो इन्वेस्टर थे अपने डॉक्यूमेंट इधर उधर रख के भूल गए। Help him in computing the original investment after ascertaining the following. आपको सबसे पहले तो number of unit in scheme निकालनी है। सर जस्ट डिवाइड करना है, 2 लाख divide by 10.3, 4 lakh divide by 10.1, 2 lakh divide by 10, आपको नंबर ऑफ यूनिट्स पता चल जाएगी। इस तरीके के कई क्वेश्चंस अपने अपनी क्लासेस में कराते हैं, बट फिगर चेंज है, तो इसका सॉल्यूशन आपके लिए ऑलरेडी तैयार करा हुआ है। Number of unit in scheme, sir just divide करना है 2 लाख डिवाइड बाय 10.3, 4 लाख डिवाइड बाय 10.1 और 2 लाख डिवाइड बाय 10, तो ये नंबर ऑफ यूनिट्स आपने कैलकुलेट कर दी पॉइंट नंबर 1 के अकॉर्डिंगली। सेकंड पॉइंट कहता है टोटल एनपीवी। सर अगर टोटल एनपीवी आप टोटल एनपीवी टोटल एनपीवी नहीं सर, टोटल एनएवी है, ये ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, total net asset value. Sir total net asset value अगर आप निकालोगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स तो आपके पास है ही यहाँ पे, और एनएवी आपके पास गिवन है at the end of the year 10.25, 10 और 10.2, मल्टीप्लाई करोगे आपको आपके टोटल एनएवी पता चल जाएंगे। इसके बाद थर्ड पॉइंट में कहते हैं टोटल यील्ड रिटर्न बतानी है आपको, रिटर्न बतानी है आपको। तो सर पहले एक्स ले लो, एक्स की अगर मैं कैपिटल यील्ड रिटर्न की बात करूं तो आपने यहां पे इन्वेस्ट किया था 2 लाख और एनएवी है 199,029.17, तो सर यहां पे आपको 970 रुपए 83 पैसे का नुकसान हो रहा है। वाई में अगर बात करें तो वाई में आपकी लास्ट में वैल्यू है 396,039.6, जिसमें आपने 4 लाख का इन्वेस्टमेंट किया था, इसमें भी नुकसान है 3960.4 का, और लास्ट वाले में 4000 रुपए का फायदा है क्योंकि 2 लाख का इन्वेस्टमेंट किया था तो 4000 का फायदा है। एज पर क्वेश्चन आपको इसमें डिविडेंड भी रिसीव हो गए 6000 नील और 5000, 6000 नील और 5000। तो टोटल की बात करें तो टोटल इसमें पॉजिटिव आ गया, बट इसमें तो नेगेटिव ही चल रहा था, इसी वजह से तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ये नेगेटिव ही है, पॉजिटिव नहीं है, और इसमें भी पॉजिटिव आ गया था। तो नेट अगर बात करोगे तो दस हजार अड़सठ, ten thousand sixty 1068.77 आपने कमाया और टोटल इन्वेस्टमेंट कितना था आपका? सर टोटल इन्वेस्टमेंट था आपका 8 लाख का। तो 8 लाख रुपए पे आपने 10,068.77 कमाया, तो आपकी टोटल यील्ड जो है, रिटर्न जो है वो 1.2586% की होगी। और फोर्थ पॉइंट कहते हैं number of days of investment held बताओ आपने कितने दिन इन्वेस्टमेंट हेल्ड किया है, क्योंकि आपके पास यहां पे क्वेश्चन में ये नहीं बताया आपने खरीदा कब था। तो ठीक है सर, हमारे पास इफेक्टिव यील्ड गिवन है, इससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। लेट नंबर ऑफ डेज भी एक्स, एक एक करके देख लेते हैं। म्यूचुअल फंड एक्स में एक्स अज्यूम कर लिया, स्टार्टिंग में कितना इन्वेस्ट किया था? दो लाख, दो लाख। यील्ड की बात करें, रिटर्न कितना था आपका? 5029.17। और यील्ड की बात करें तो परसेंटेज टर्म में ये यील्ड कितना है सर? 5029.17 जो है वो 2 लाख रुपए का 2.5146 है। ठीक है, अब ये 2.5146% आपकी रिटर्न है, 2.5146% आपकी रिटर्न है जो यहां पे आप देख पा रहे हो। ये कितने पीरियड की है वो बताना है बस, क्योंकि आपकी जो एनुअल के हिसाब से रिटर्न है, इफेक्टिव यील्ड पर एनम जो है वो 9.66 है। तो सर सिंपल सी बात है, अगर 9.66 है 365 दिन की, तो 2.5146 कितने दिनों की रिटर्न होगी? तो सर ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका 95 डेज। सर 95 डेज की रिटर्न होगी। अगर 9.66 जो है, अगर 9.66 आपकी रिटर्न है 365 दिन की, तो 2.5146 की रिटर्न कमाने के लिए कितना टाइम लगेगा? तो सर 2.5146 डिवाइडेड बाई 9.66 इंटू 365, तो सर 95 दिन लग जाएंगे आपको। 95 डेज आपको यहाँ पे लगने वाले हैं, 95 डेज आपको यहाँ पे लगने वाले हैं। बिल्कुल। सिमिलरली आप तो ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट की जो डेट होगी वो भी बताइए, हालांकि डेट पूछी नहीं है, number of days of investment held पूछा है, तो आपका आंसर तो यहां पे आ चुका है, लेकिन इन्होंने डेट ऑफ ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट बताई है, कैसे निकाली? तो सर 31 मार्च 2023 से 95 दिन पीछे चले गए, अकॉर्डिंगली इन्होंने 26/12/2017 नहीं है, ये 95 दिन का मतलब 2022 है, 26 दिसंबर 2022 है सर ये। हालांकि पूछा नहीं है तो क्यों पंगे पालते हो। म्यूचुअल फंड वाई की बात करें तो सर वाई में आप अज्यूम कर लो कि number of days held investment था वाई, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना था 4 लाख, कितना नुकसान खा रहे हो 3960.40 का, तो ये रिटर्न कितनी है परसेंटेज टर्म में, तो 3960.4 डिवाइडेड बाई 4 लाख, तो सर ये नेगेटिव में 0.9901 की रिटर्न है।
ठीक है, अगर एक साल की रिटर्न है 11.66 तो 0.9901 की रिटर्न कितने दिनों में होगी? तो सर 365 डिवाइडेड बाय 11.66 इंटू 0.9901, ये आ जाएगा आपका 31 दिन। सर 31 दिन का ये नेगेटिव रिटर्न है। आप चले जाओ, आप चले जाओ 31 मार्च 2023 के 31 दिन पीछे, तो वो देखने को मिलेगा आपको 28 मार्च 2023, 28 मार्च 2023। सिमिलरली अगर बात करें म्यूचुअल फंड जेड की, तो सर जेड में जेड एज्यूम कर लो, इनिशियल इन्वेस्टमेंट 2 लाख था, 9000 रुपए की आपकी रिटर्न है, मतलब 4.5% की रिटर्न है, जबकि पूरे साल की रिटर्न कितनी बोल रहे हो आप, 24.15। तो सर अगर 24.15 की रिटर्न है 365 दिन की, तो 4.5% की रिटर्न के लिए कितना दिन लग जाएगा, 68 डेज। 31 मार्च 2023 से 68 डेज पीछे चले जाओ तो ये आ जाएगा 22 जनवरी 2023। हालांकि ये date of original investment question है, नहीं पूछा है। मैं कहता हूं क्यों पंगे पालते हो, क्यों टाइम वेस्ट करते हो एग्जाम में, आप डेज यहां पे कैलकुलेट करके दे सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन ने डेज ही तो पूछे हैं, डेट ऑफ ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट थोड़ा ना पूछा है। तो सर ये था आपका answer number 4 B, answer number 4 B. इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ बढ़ते हो तो सर क्वेश्चन नंबर 5 जो होता है वो fully dedicated to portfolio management देखने को मिलता है। Security analysis and portfolio management जो है उससे रिलेटेड दो पार्ट आपको देखने को मिलते हैं, पार्ट ए और पार्ट बी, सेवन सेवन मार्क्स के। तो क्वेश्चन नंबर 5 आपको 14 मार्क्स का पूरा पूरा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में से देखने को मिलता है। Question number 5 portfolio, question number 6 derivative, derivative में एक फ्यूचर का क्वेश्चन होता है, एक ऑप्शन का, और क्वेश्चन नंबर 7 जो होता है वो फॉरेक्स को फुल्ली डेडिकेटेड होता है। तो सर एसएफएम का जो पेपर का पैटर्न है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फिक्स है। एक क्वेश्चन नंबर 4 ए को लेकर यहाँ पे थोड़ा सा लग रहा है कि एमक्यूपी के अंदर इन्होंने इक्विटी वैल्यूएशन का क्वेश्चन दिया है, बट एग्जाम में आपको वो क्वेश्चन बॉन्ड वैल्यूएशन का देखने को नॉर्मली मिल जाता है। Question number 5 A, from the following information as as नहीं है, ascertain the market price of risk of portfolio. सबसे पहले तो आपको market price of risk of portfolio calculate करना है। डेटा गिवन है मार्केट रिटर्न standard deviation of market, risk free return और पोर्टफोलियो का standard deviation, and also determine the expected return for each of the above cases. Sir 7 marks के लिए काफी छोटा सा क्वेश्चन है। सबसे पहले आप अगर market price of risk of portfolio calculate करते हो तो उसके लिए लैम्बडा का एक फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए, R M minus R F upon में स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट। आपके पास आर एम गिवन है दैट इज 18, 20 और 22, 18, 20 और 22। आपके पास रिस्क फ्री रिटर्न गिवन है दैट इज 6, 7 और 8, 6, 7 और 8 डिवाइडेड बाई आपके पास standard deviation of market given है दैट इज 6, 8 और 9। That will be your answer 2, 1.625 and 1.556. This is the point number 1 answer, that is market risk of the portfolio, जिसको लैम्बडा से इंडिकेट किया जाता है। सेकंड पॉइंट में इन्होंने लास्ट में कहा कि एक्सपेक्टेड रिटर्न भी कैलकुलेट करके देना, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न का फॉर्मूला लैम्बडा के अकॉर्डिंगली अप्लाई हो जाएगा, आर एफ प्लस ब्रैकेट में lambda into standard deviation of the portfolio. तो सर 1 2 3 आर एफ, आर एफ आपके पास गिवन था 6 7 8, आर एफ गिवन था 6 7 8, लैम्बडा आपने कैलकुलेट कर लिया था, एक तरीके से बीटा की तरह होता है 2 1.625 1.556 into standard deviation of P portfolio 8 4 और 12। बस सर 22%, 13.5% और 26.672%। तो काफी छोटा क्वेश्चन था, 7 मार्क्स की वेटेज के अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो, लेकिन आपको पता तो होना चाहिए कि market price of risk of portfolio कैसे कैलकुलेट करते हैं, और जब ये पता होगा तभी तो आप एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े अगर क्वेश्चन नंबर 5 बी, तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि क्वेश्चन नंबर 5 तो fully dedicated to, fully dedicated to portfolio ही होता है, तो 5 बी भी आपको पोर्टफोलियो में से ही देखने को मिल रहा है। Question number 5 B, an investor is in-, interested to construct a portfolio of securities M and N and he has collected the following information about the proposed investment. ये जो आपने क्वेश्चन नंबर 5 ए किया था, सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में डिस्कस कर रहे हैं, और क्वेश्चन नंबर 5 बी जो है ये भी हम सेम अपनी क्लासेस में डिस्कस कर रहे हैं, केवल और केवल फर्क इतना है यहाँ पे एम एन गिवन है और हमने अपनी क्लासेस में ये क्वेश्चन आपको अल्फा गामा के नाम से कराया हुआ है। सेम फिगर सेम रिक्वायरमेंट सब कुछ सेम। एम और एन का आपके पास एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है, और साथ में आपको coefficient of correlation between M and N given है। ये 16 हो ही नहीं सकता सर, कोरिलेशन होता ही नहीं है 16, ये 0.16 है।
ये 0.16 है। He wants to constitute only 5 portfolio of M and N. Company जो है 5 पोर्टफोलियो क्रिएट करना चाहती है, या तो सारा का सारा फंड एम में इन्वेस्ट करेंगे, या 50-50% दोनों में, या फिर एम में 75% एन में 25%, या फिर एम में 25% एन में 75%, या फिर सारा का सारा एन में। तो इन 5 पोर्टफोलियो को ध्यान में रखते हुए आपने सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करके देनी है। सर ठीक है, बहुत इजी है। एक्सपेक्टेड रिटर्न एम की 20% है, एन की 25% है, तो पहले और फिफ्थ पॉइंट का आंसर तो 20% और 25% ही सीधा सीधा ही आ जाएगा। ऑलरेडी हम क्वेश्चन कराते हैं अपनी क्लासेस में, तो सेम आंसर अपने पास अवेलेबल है। रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो का फॉर्मूला क्या होता है? Return of M weight of M plus return of N weight of N. सबसे पहले रिटर्न निकालनी है, तो पहले का आंसर जैसा कि मैंने बताया 20 होगा, तो फिफ्थ का आंसर जो है वो जो एन का रिटर्न है दैट इज 25% वो होगा, क्योंकि इसमें तो आप सारा का सारा पैसा एम और एन में बोल रहे हो। इसमें 50-50% है तो 20 का 50% और 25 का 50% हो जाएगा। 20 का 50% 25 का 50% हो जाएगा, तो एवरेज आ जाएगा 62.5। नेक्स्ट में 75 और 25 है, तो 20 का 75% ले लो और 25 का 25% ले लो, आपको आपका 21.25 आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट में 25 और 75 है तो 20 का 25% ले लो और 25 का 75% ले लो, तो आपको आपके फोर्थ पॉइंट का आंसर 23.75 मिल जाएगा। और फिफ्थ में तो मैंने बताया सीधा सीधा 25% आ जाएगा। ये तो बात है रिटर्न की। सेकंड पॉइंट कहता है रिस्क बताओ, मतलब standard deviation associated with this portfolio. तो सर कोरिलेशन जो है वो 0.16 है, तो फॉर्मूला अप्लाई होगा आपका risk of the portfolio is equal to under root में standard deviation M weight of M square plus standard deviation N weight of N square plus 2 into standard deviation M weight of M standard deviation N weight of N multiply by correlation that is P. आप चाहो तो कोरिलेशन ऑफ एम एन लिख सकते हो। सर सबसे पहले आप कहते हो सारा का सारा फंड एम में इन्वेस्ट करेंगे। जब आप सारा का सारा फंड एम में इन्वेस्ट करोगे तो कैलकुलेशन का कोई मतलब ही नहीं है, 12% 12% ही रहना है। बात है जब आप प्रोपोर्शनेटली इन्वेस्ट करोगे 50-50%, तो सर अगर 50-50% इन्वेस्ट करोगे तो अब देख लो 12% का 50%, 16% का 50%, 12% का 50% स्क्वायर प्लस 16 का 50% square plus 2 into 0.12 into 0.5 into 0.16 into 0.5 into correlation कितना है 0.16। सिंपल कहूं तो आपको डेटा पुट करना है, देखो बाकी कुछ है नहीं, बाकी कुछ भी नहीं है। अब जहां जहां आपने यहां पे 50-50% लिखा है एम और एन का, अगर आप 75 और 25% लिख दोगे आपका तीसरा पॉइंट का आंसर आ जाएगा।
भाई स्टैंडर्ड डेविएशन तो सेम रहना है, बस 50 50 की बजाय 75 25 75 25 कर दो, 10.42 आ जाएगा। फोर्थ में क्या करना है सर? फोर्थ में 25 75 लिखना है, तो यहां 25 75 25 75, 12.83 आ जाएगा। लास्ट वाले में तो कैलकुलेशन की जरूरत ही नहीं है, वो तो 16% ही रहेगा। जब सारा का सारा पैसा एक ही जगह इन्वेस्ट करोगे तो उसी का तो रिस्क मिलेगा आपको। तीसरे चौथे पॉइंट में तो कुछ है ही नहीं। तीसरा पॉइंट तो कहता है कौन सा पोर्टफोलियो बेस्ट है रिस्क के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सर रिस्क कम हो तो अच्छा रहता है, कम से कम रिस्क आपको कहां पे देखने को मिल रही है सर? कम से कम रिस्क आपको 10.42 देखने को मिल रही है, ये है, तो ये पोर्टफोलियो बेस्ट है। थर्ड जो पोर्टफोलियो आपने बनाया है वो बेस्ट है। From the view point of risk portfolio with 75% M में और 25% एन में जो आपने लगाया है वो बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको रिस्क कम से कम देखने को मिल रही है। और फोर्थ पॉइंट में कहते हैं रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा बेस्ट है, तो सर रिटर्न देख लो हाईएस्ट कहां पे थी। सर रिटर्न आपकी हाईएस्ट कहां पे थी? जब आप सारा का सारा पैसा एन में लगा रहे हो तो हाईएस्ट रिटर्न है 25%। तो पांचवा पोर्टफोलियो बेस्ट है। From the view point of return portfolio with 100% investment in N is best due to highest return of portfolio. तो इस क्वेश्चन में भी दम नहीं है। हाँ, टाइम कंज्यूमिंग है, एग्जाम में आपका टाइम खा जाएगा, 7 मार्क्स की वेटेज है, बट कैलकुलेशन में टाइम लगेगा, 15 मिनट तो लग ही जाएंगे। बाकी किसी कैलकुलेशन फास्ट हो तो 12-13 मिनट में भी सॉल्व किया जा सकता है। Next question, question number 6A। Question number 6, जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्वेश्चन नंबर 6 डेरिवेटिव को डेडिकेटेड होता है, जिसमें एक पार्ट में आपसे फ्यूचर का क्वेश्चन पूछा जाता है तो दूसरे पार्ट में आपसे ऑप्शन का क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6A जो है that is related to future. A portfolio manager owns 3 stocks, stock 1, stock 2, stock 3। Shares owned बता दिए 2 लाख, 4 लाख, 6 लाख आपने शेयर खरीदे और स्टॉक का प्राइस भी बता दिया है और हर एक स्टॉक का बीटा भी बता दिया। The spot Nifty index is 2700। Nifty index चल रहा है 2700 का अभी स्पॉट में, और फ्यूचर प्राइस है इसका 2704 रुपए का, ठीक है। Use stock index future to analyse the following situation. Point number 1 कहते हैं पोर्टफोलियो बीटा को आपने कम करना है। सर कम तो तब करूंगा ना जब पहले निकाल लूं कि बीटा कितना है, ठीक है। तो पहले तो आपके पास जो डेटा गिवन है इससे आप पोर्टफोलियो बीटा कैलकुलेट कर लो। हेडिंग पुट करेंगे आंसर नंबर 6A। इस तरीके के कई क्वेश्चन अब आपको अपनी क्लासेस में करा रहे हैं, बट फिगर चेंज के साथ करा रहे हैं, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आपके लिए तैयार है। कंप्यूटेशन ऑफ, सबसे पहले तो आपको एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो बीटा तैयार करना पड़ेगा। सिक्योरिटी के नाम लिख लिए 1 2 3।
Market value of equity share calculate कर लिया, कैसे कैलकुलेट किया sir? 2 lakh into 800, 4 lakh into 600, 6 lakh into 200, तो ये सारी की सारी फिगर लैक्स में आ गई, 1600, 2400 और 1200 लाख, टोटल हो गया 5200 लाख। प्रोपोर्शन निकाल लिया 1600 डिवाइड बाय 52, 24 डिवाइड बाय 52, 12 डिवाइड बाय 52। सर ये प्रोपोर्शन आ गया। बीटा आपके पास क्वेश्चन में गिवन है 1.1, 1.2, 1.3। जब आपने प्रोपोर्शन को बीटा से मल्टीप्लाई करके समअप किया, आपको आपका एग्जिस्टिंग बीटा 1.19 पता चल गया। आपको आपका एग्जिस्टिंग बीटा 1.19 पता चल गया। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन ने कहा पोर्टफोलियो बीटा को डिक्रीज करना है एक बार तो, और दूसरे में कहते हैं आपको पोर्टफोलियो बीटा बढ़ाना है 1.5। अज्यूम करो कि जो इंडेक्स फैक्टर है वो 100 का है, इंडेक्स फैक्टर जो है वो 100 का है। Find out the number of contract to be bought और sold of the stock index future. तो सर अगर इंडेक्स फैक्टर 100 का है, 100 का है मतलब लॉट साइज जो है वो 100 का है, तो 2700 का प्राइस है, तो मतलब एक लॉट जो है वो 2,70,000 का होगा। निफ्टी का जो एक लॉट होगा वो 2,70,000 रुपए का होगा। अब अगर आपने अपना पोर्टफोलियो बीटा कम करना है तो ऑब्जेक्ट क्या आपका पोर्टफोलियो बीटा को कम करना। अगर आपको पोर्टफोलियो बीटा को कम करना है, अगर आपने पोर्टफोलियो बीटा को कम करना है तो आपका बीटा भी ज्यादा है, तो पोर्टफोलियो बीटा को कम करने के लिए आपको इंडेक्स फ्यूचर बेचने होते हैं। इंडेक्स फ्यूचर से अगर आपने पोर्टफोलियो बीटा कम ज्यादा करना है तो अगर आपको पोर्टफोलियो बीटा कम करना है इंडेक्स फ्यूचर से तो आपको बेचने पड़ेंगे। सर अभी बीटा कितना चल रहा था 1.19, टारगेट क्या है 0.8, कॉन्ट्रैक्ट का साइज है 100 यूनिट का, तो एक निफ्टी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गया 2,70,000 का जो पीछे भी निकाला। सर पोर्टफोलियो की जो वैल्यू है वो क्या है 5200 लाख, पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या है 5200 लाख। तो आपको कितने नंबर ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बेचने पड़ेंगे, इसका फॉर्मूला होता है portfolio value into beta of the portfolio minus desired value of beta divided by value of a future contract. तो सिंपल आपकी पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या है 5200 लाख इंटू बीटा चल रहा है 1.19, चाहिए कितना 0.18, 0.8 डिवाइडेड बाई एक इंडेक्स फ्यूचर कितने का है 270 का, तो सर 751 कॉन्ट्रैक्ट आपको बेचने पड़ेंगे। 751 कॉन्ट्रैक्ट आपको सेल करने पड़ेंगे, तो आपका जो बीटा है वो 1.19 से 0.8 हो जाएगा। आपको मेन ये फॉर्मूला पता होना चाहिए।
इसके बाद अगर आपको पोर्टफोलियो बीटा बढ़ाना है, जैसा कि 1.5 तक जाना है, तो 1.19 से 1.5 पे जाना है तो खरीदो सर, तब बीटा बढ़ेगा। तो 1.5 पे जाना है तो आपको इंडेक्स फ्यूचर खरीदने पड़ेंगे। कैलकुलेशन का तरीका वही है, बस सेल और परचेज का डिफरेंस है। तो ध्यान आपने क्या रखना है सर, अगर मुझे इंडेक्स फ्यूचर में डील करके अपने बीटा को कम करना है तो इंडेक्स फ्यूचर बेचने हैं, अगर मुझे इंडेक्स फ्यूचर को यूज करके अपना बीटा बढ़ाना है तो खरीदने हैं। बीटा एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो का 1.19 था, चाहिए 1.5, एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट 270 का है, वैल्यू है पोर्टफोलियो की 5200। सर बिल्कुल सेम फॉर्मूला अप्लाई कर दो, 5200 लाख इंटू, ये उल्टा हो जाएगा क्योंकि इसमें क्या होता है डिजायर्ड वैल्यू ज्यादा होती है तो डिजायर्ड बीटा पहले आ जाएगा, minus beta of portfolio 1.19 divide by 2,70,000। Sir 597 contract आपको बाई करने हैं तो आपका जो बीटा 1.19 चल रहा है वो बढ़कर 1.5 हो जाएगा, 1.5 हो जाएगा। बस इतना सा ही तो इस क्वेश्चन का आंसर है। लग जाएगा आपको 10-12 मिनट एग्जाम में क्वेश्चन को करने में, बट आपने ये क्वेश्चंस ऑलरेडी करे हुए होते हैं, इजीली अटेम्प्ट किए जा सकते हैं इस तरीके के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं तो। Next question, question number 6B, that is from option. Given the following, strike price है 200 रुपए का, करंट स्टॉक प्राइस चल रहा है 185 का, risk free rate of interest है 5% पर एनम। क्वेश्चन की पहली डिमांड है calculate the theoretical minimum price of a European put option after 6 month. Sir 6 महीने के बाद आपको पुट ऑप्शन की वैल्यू कैलकुलेट करके देनी है। तो ये क्वेश्चन सेम हम अपनी क्लासेस में ऑलरेडी डिस्कस करते हैं। Answer number 6B theoretical minimum price का फॉर्मूला होगा present value of exercise price minus current market price. इसके लिए आपको present value of exercise price calculate करनी पड़ेगी, जिसका फॉर्मूला होगा एक्सरसाइज प्राइस इंटू ई की पावर, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है तो minus RT minus current market price तो हो गई। Sir exercise price into E की पावर, आपके पास रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है 5% पर एनम, हमें 6 महीने के हिसाब से चलना है तो 0.05 इंटू 6 अपॉन में 12 माइनस करंट मार्केट प्राइस तो हो गए। एक्सरसाइज प्राइस इंटू ई की पावर, इसको सॉल्व किया तो ये माइनस पॉइंट जीरो टू फाइव आ गया, minus current market price. Sir exercise price कितना गिवन था, स्ट्राइक प्राइस को एक्सरसाइज प्राइस बोलते हैं, 200, 200 इंटू ई की power minus point zero two five. Exam में क्वेश्चन आएगा आपके पास, यहाँ पे ई की पावर के फैक्टर गिवन होंगे, बाकी आप ई की पावर जो है वो अपनी टेबल में जाके देख सकते हो, जो आपको टेबल प्रोवाइड करवाई हुई होती है, या तो इंस्टीट्यूट की बुकलेट में आपको मिल जाएगी या हम तो आपको प्रोवाइड करवाते ही हैं। वैल्यू होगी 0.975325 माइनस करंट मार्केट प्राइस कितना चल रहा है 185 का। इसको सॉल्व करोगे आपको 10.065 देखने को मिलेगा। This is the point number 1 answer.
इसके बाद क्वेश्चन की सेकंड डिमांड है, if European put option price is rupee five. कहते हैं जो पुट ऑप्शन है इसका प्राइस पांच रुपए चल रहा है, आपने कितना निकाला दस रुपए, लेकिन ये मार्केट में पांच रुपए का ही चल रहा है, खरीद लो। Then how can an arbitrager make profit? तो सर आर्बिट्रेजर को फायदा तो होगा, क्योंकि एक तरीके से जिस पुट ऑप्शन की वर्थ 10.065 है वो मार्केट में केवल पांच रुपए का मिल जाए तो फायदा तो है, फायदा तो है। तो सेकंड पॉइंट में आपको क्या करना है, एक्चुअल ऑप्शन प्राइस जो कि पांच रुपए है is less than theoretical option price जो कि 10.065 है, तो हमें क्या करना है, पुट ऑप्शन खरीद लेना है। पांच रुपए में खरीद लो पुट ऑप्शन को। सर पुट ऑप्शन खरीदने का मतलब होता है बाई पुट ऑप्शन टुडे, आज आप पुट ऑप्शन खरीदोगे। पुट ऑप्शन खरीदने का मतलब होता है राइट टू सेल आना। तो सर सेल का राइट आना मतलब स्टॉक भी तो चाहिए, स्टॉक भी तो चाहिए, तो आपको स्टॉक भी खरीदना पड़ेगा साथ के साथ। पुट ऑप्शन खरीदने के साथ साथ स्टॉक भी खरीदना पड़ेगा। और आज अगर पुट ऑप्शन खरीदोगे तो एक्सपायरेशन डेट पे उसको बेचना पड़ेगा, और एसेट आज खरीदोगे तो इसको भी एक्सपायरेशन डेट पे आपने एक्सरसाइज प्राइस पे बेचना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं पुट ऑप्शन भी खरीदना है, एसेट भी खरीदनी है। सर एसेट मिलेगी एक सौ पिचासी रुपए की, पुट ऑप्शन मिलेगा पांच रुपए का, तो हम एक सौ नब्बे रुपए बोरो कर लेते हैं, हम बोरो कर लेते हैं एक सौ नब्बे रुपए। अब एट एक्सपायरेशन डेट हम पुट ऑप्शन बेचते हैं और साथ में शेयर भी बेचते हैं, किस रेट पे, एक्सरसाइज प्राइस पे। तो सर कहानी क्या होगी, value of put at expiration date, formula होता है पुट का EP minus MP, EP minus MP. तो ये एज्यूम्ड है, ये एज्यूम्ड है, ये एज्यूम्ड है क्योंकि एक्सपायरेशन डेट पे कुछ भी गिवन नहीं था। प्राइस क्या होगा, अमाउंट अवेलेबल क्या होगी आपके पास 200, अमाउंट क्या अवेलेबल होगी आपके पास 200। तो रीपेमेंट ऑफ लोन, क्योंकि आपने एक सौ नब्बे रुपए का लोन किया, मान लो दो सौ रुपए ही हुआ, तो दो सौ रुपए आपके पास आ गए, दो सौ रुपए आपके पास आ गए। कैसे सर, राइट टू सेल था, दो सौ रुपए में बेच दिया। अब लोन लिया हुआ था मैंने, कितने का लोन लिया हुआ था, एक सौ नब्बे का। सर छह महीने के लिए लोन लिया था, तो एक सौ नब्बे पे छह महीने के हिसाब से अगर कैलकुलेशन करूं तो ये 194.81 बनता है। 190 इंटू ई की पावर आरटी, फ्यूचर वैल्यू निकालनी है तो पॉजिटिव 0.025 आएगा। इसकी आप ई की पावर आरटी में वैल्यू जाके देखोगे 0.025 की, कैलकुलेट करनी पड़ती है 0.02 और 0.03 के बीच में, तो ये 1.025325 आता है। अकॉर्डिंगली ये 194.81 आ जाएगा। दो सौ रुपए आपके पास है, 194.81 दे दो, आपके पास 5.19 बच गया, आपके पास 5.19 बच गया।
आर्बिट्रेज गेन कितना होगा आपके पास? 5.19, 5.19, 5.19 आपको आर्बिट्रेज गेन हो जाएगा। ये मैंने वर्किंग नोट दिखाया है कि ई की पावर 0.025 कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो सिंपल ये मिड वैल्यू होती है जो कि ऑफकोर्स 0.02 और 0.03 के बीच में फॉल करती है। तो हम 0.02 की वैल्यू लेते हैं, टेबल में 1.02020 लिखी हुई होती है। देन हम 0.03 की वैल्यू लेते हैं, 1.03045 माइनस करते हैं इसमें से 0.02 की वैल्यू। तो हम सिंपली क्या कहते हैं, हम कहते हैं 0.02 और 0.03, 0.01 की वजह से इतना डिफरेंस है तो 0.005 की वजह से कितना डिफरेंस होगा, वो 0.02 में ऐड करके 0.025 की वैल्यू निकाल लेते हैं। मतलब प्रोपोर्शनेट कैलकुलेशन करके चलते हैं, प्रोपोर्शनेट कैलकुलेशन करके चलते हैं। ये क्वेश्चन ऑलरेडी करा हुआ होता है आपने क्लासेस में, आपने हमसे क्लासेस लिए तो बिल्कुल 100% करा हुआ ही है। आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो आपको ये स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन मिल जाता है, इस वजह से आपने करा हुआ होता है। अदर टीचर से भी आपने क्लासेस ली होगी तो उन्होंने भी आपको ऑफकोर्स करवाया ही होगा। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ जाते हो तो सर क्वेश्चन नंबर 7 के भी पार्ट दो ही होते हैं, ए और बी, और ये जो दोनों पार्ट होते हैं ये फुल्ली डेडिकेटेड होते हैं टू फॉरेक्स। फॉरेक्स को फुल्ली डेडिकेटेड होते हैं। और सिंपल से दो क्वेश्चन है, सिंपल से दो क्वेश्चन आपको यहां पे देखने को मिल रहे हैं। A firm is contemplating import of a consignment from USA for a US dollar 10,000. Sir एक इंपोर्ट करना चाह रहे हैं हम दस हजार डॉलर का। It requires 90 days to make payment, 90 दिन के बाद पेमेंट करना है। सप्लायर का कहना है supplier has offered 60 days interest free credit. Supplier कहता है देखो 60 दिन के लिए तो मैं कोई इंटरेस्ट नहीं लूंगा, लेकिन and is willing to offer additional 30 day credit at an interest rate of 6% per annum. लेकिन जो बचे हुए 30 दिन है उसके लिए मैं आपसे 6% per annum rate of interest charge करूंगा। पूरे साल में 360 दिन आपको मान के चलने हैं। ये तो सप्लायर ने बोला। मैं एक बैंकर के पास भी गया, बैंकर ने कहा था banker of the firm offer a 30 days loan at 9% per annum. देखो 60 दिन का क्रेडिट तो मुझे फ्री मिल ही रहा है, अब जो बचे 30 दिन है उसके लिए मेरे पास एक तो ऑप्शन ये है कि मैं सप्लायर से ही बोलूं भाई 30 दिन बाद ही पेमेंट करूंगा, वो 6% पर एनम चार्ज कर ले। बैंकर के पास जाता हूं तो बैंकर कहता है 9% पर एनम चार्ज करूंगा। And it quotes for foreign exchange are as follows. एक यूएस डॉलर 46 का है स्पॉट में, 60 दिन के बाद होगा 46.20 का और 90 दिन के बाद होगा 46.35 का। तो एक्सचेंज रेट भी है। You are required to advise the firm as to whether it should pay the supplier in 60 days और avail the supplier offer of 90 days. क्योंकि अगर सप्लायर को 60 दिन में देने का मतलब ये है 60 दिन में सप्लायर को दे दूंगा तो 30 दिन बैंकर का पैसा यूज करूंगा, या फिर सप्लायर को 90 दिन के बाद पे करूंगा तो सप्लायर को विद इंटरेस्ट मुझे पे करना पड़ेगा। तो बड़ा सिंपल सा इसका आंसर बनता है। ऐसा क्वेश्चन जो है ना तो आपके स्टडी मटेरियल में देखने को मिलता है, ना ही कभी एग्जाम में पहले आया, लेकिन मॉडल क्वेश्चन पेपर में पहले भी इस तरीके का क्वेश्चन देखा गया था। तो सॉल्यूशन आपके लिए तैयार है। फिर भी to determine the best option of the firm, let's compare the cost involved in both scenario. Option 1 ये है कि आप सप्लायर को 60 दिन में पे कर देना। सप्लायर को 60 दिन में पे करोगे तो आपको डॉलर 10,000 ही पे करने पड़ेंगे, क्योंकि 30 दिन तो आप बैंकर से का पैसा यूज करोगे। तो सर 10,000 अगर आपको पे करने हैं 60 दिन में सप्लायर को, तो 60 दिन के बाद का रेट 46.2 है, तो 10,000 इंटू 46.2, 4,62,000 की कॉस्ट आएगी। 4,62,000 की आपकी कॉस्ट आएगी। 4,62,000 की आपकी कॉस्ट आएगी। ऑप्शन 2 की अगर मैं बात करूं तो avail the supplier offer of 90 days credit. Sir offer supplier का एक्सेप्ट कर लेते हैं, अमाउंट आपको पे करनी है दस हजार डॉलर, लेकिन सप्लायर कहता है मैं 6% आपसे इंटरेस्ट चार्ज करूंगा, तो दस हजार का छह परसेंट, दस हजार का छह परसेंट छह सौ बनता है, लेकिन 30 दिन का कितना बनेगा? तो सर 30 दिन का बनेगा पचास डॉलर, पचास डॉलर। तो जब आप पे करोगे 90 दिन के बाद तो पे करना पड़ेगा दस हजार पचास डॉलर, और 90 दिन के बाद जो रेट चल रहा है वो चल रहा है कितना, 46.35 का, 46.35 का। तो आपको दस हजार पचास डॉलर 46.35 के अकॉर्डिंगली पे करना पड़ेगा 465,817.5। इसमें थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है। करेक्शन क्या है, यहां पे जब आप 4,62,000 पे करोगे तो जो 30 दिन का पैसा है वो आप बैंकर का यूज करोगे, क्योंकि अपने को पीरियड तो सेम रखना है भाई, नीचे ऑप्शन 2 में 90 डेज है तो ऊपर भी 90 डेज। तो होगा क्या, आप यहां पे बैंकर को इंटरेस्ट पे करोगे, बैंकर को कितना इंटरेस्ट पे करोगे, तो आप क्या करोगे, यहां पे 4,62,000 रुपए का लोन ले लोगे बैंकर से 9% के रेट ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली, तो इस पे एक महीने का जो आपका इंटरेस्ट बनेगा 4,62,000 का 9%, तो सर एक महीने का इंटरेस्ट बनेगा यहाँ पे 3465। तो एक्चुअल में 4,62,000 रुपए तो आपको पे करने पड़ेंगे सप्लायर को, और 3,465 रुपए आपको पे करने पड़ेंगे बैंकर को। तो ऊपर वाले केस में जो आपकी कॉस्ट आएगी टोटेलिटी में वो आएगी 465465।
और नीचे वाले केस में आ रही है 465817.5। पेमेंट इन 60 डेज जो है ये थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये यहाँ पे 3465 का एडिशन हो जाएगा तो ये 465465 होगी, जबकि पेमेंट इन 90 डेज में ज्यादा है। तो सर इसका मतलब ये है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें 60 दिन में पेमेंट कर देना चाहिए। Paying the supplier in 60 days is cheaper by, sir ये चीपर कितना पड़ेगा, तो ये आपको सस्ता पड़ेगा 352, 352.5 जो है वो चीपर पड़ेगा। Therefore the firm should opt to pay the supplier in 80 days to save on the cost. तो सर कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, हमें इस ऑप्शन में 60 दिन वाला जो ऑप्शन है वो ज्यादा बेटर लग रहा है, क्योंकि उसमें कम से कम जो एक्सचेंज रेट रिस्क है वो आपकी ये जो 15 पैसे की रिस्क थी ना वो खत्म हो गई। अगर 90 दिन के बाद ये रेट कम हो जाता तो कहीं ना कहीं डिसीजन मेकिंग आपको अलग देखने को मिल सकती थी, मिल सकती थी। इसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर सेवन बी की तरफ बढ़े तो क्वेश्चन नंबर सेवन बी भी एक छोटा सा क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन नंबर सेवन बी भी एक छोटा सा ही क्वेश्चन है 7 मार्क्स के लिए। कहते हैं exchange rate between rupee and Swiss franc is rupee 33 per Swiss franc. Sir 1 Swiss franc is equal to rupee 33 at the reference period and the forward rate जो है वो होगा 33.40 पर Swiss franc after 9 months. Spot है 33, 9 महीने के बाद 33.4। 9 महीने का जो इंटरेस्ट रेट है रुपी का 8% पर एनम चलता है। Recommend what should have been corresponding interest rate on Swiss franc. तो सर ठीक है, फॉरवर्ड रेट भी गिवन है, स्पॉट रेट भी गिवन है और रुपी का इंटरेस्ट रेट भी गिवन है, तो हम इजीली अपना स्विस फ्रैंक का रेट निकाल सकते हैं। Show that interest rate differential is equal to forward premium और डिस्काउंट, बात की बात है। तो इसके लिए आपका फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, फॉरवर्ड रेट अपॉन में spot rate is equal to 1 plus periodic interest rate upon में 1 प्लस पीरियोडिक इंटरेस्ट रेट। तो गिवन आपके पास स्पॉट 33 और फॉरवर्ड 33.4, इंटरेस्ट रेट होम कंट्री में चल रहा है 8% का और इंटरेस्ट रेट फॉरेन कंट्री में आपको कैलकुलेट करके देना है। तो सर सिंपल यहां पे interest rate parity theory apply हो जाता है और आप कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, forward is equal to spot into 1 plus R home country divide by 1 plus R foreign country. Conditionally अगर बात करें तो फॉरवर्ड रेट चल रहा है आपका एज पर क्वेश्चन 33.4, स्पॉट चल रहा है 33, इंटरेस्ट रेट इंडिया का आपके पास गिवन था 8%, तो 0.08 इंटू 9 अपॉन में 12 हो जाएगा क्योंकि 8% तो पर एनम है, डिवाइड बाय 1 प्लस फॉरेन कंट्री का निकालना है तो एक्स लिख दिया इंटू नाइन बाई ट्वेल्व। इसको सॉल्व किया तो आपका एक्स से आ गया 6.3%।
तो sir this is the first requirement of the question, interest rate on Swiss franc will be 6.3। Question ने कहा शो करो कि ये जो इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस है ये फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट के इक्वल है। तो हमने कैलकुलेट किया कि सर इंटरेस्ट रेट तो 6.3% पर एनम है ही, इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल की अगर बात करें तो rate of interest in home country plus rate of interest in foreign country divide by 1 plus rate of foreign country. तो 8% का रेट ऑफ इंटरेस्ट था होम कंट्री में इंटू नाइन बाई ट्वेल्व क्योंकि 9 महीने का है, और फॉरेन कंट्री का आपने निकाल लिया 6.3% 9 महीने के अकॉर्डिंगली डिवाइड बाई होम कंट्री का वो फॉरेन कंट्री का rate of interest 1 plus rate of interest of foreign country. इसको सॉल्व किया तो ये 1.21% आता है, ये 1.21% आता है। तो फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट जो है वो देख लो कितना था सर, 33.4 माइनस 33 डिवाइड बाई 33, ये भी 1.21 था। तो इसका मतलब interest rate differential is equal to forward premium और डिस्काउंट। तो इस तरीके से आप प्रूव कर सकते हो कि interest rate differential is equal to forward premium और डिस्काउंट। 7 नंबर के लिए तो ये भी छोटा ही क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। इसके अलावा जैसा कि हमें पता है कि जो क्वेश्चन नंबर 8 होता है वो थ्योरी क्वेश्चन होता है, जिसमें आपसे 3 शॉर्ट नोट पूछे जाते हैं, 5 नंबर, 4 नंबर और 4 नंबर के। What do you mean by stable coin? Sir digital finance में से ये क्वेश्चन गिवन है। अब थ्योरी है, मैं पढ़ दूं आप पढ़ लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे भी मैं तो सजेस्ट करता ही नहीं कि एसएफएम जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में थ्योरी के लिए जाना पड़े। क्यों जाना पड़े अगर अपनी प्रिपरेशन प्रैक्टिकली अच्छी होगी तो। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप अपने स्टडी मटेरियल में देख सकते हो पेज नंबर 834 पे। अगर आपको बी का आंसर चाहिए different type of foreign bond, तो आप अपने स्टडी मटेरियल में जाओ, पेज नंबर 722 पे आपको आंसर मिल जाएगा। और थर्ड जो है objective of gross cross border leading leasing, sir इसका क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा page number 134 of your study material. आपका अगर मन है कि भाई मुझे तो थ्योरी अटेम्प्ट करनी है, या आपको रिस्क लगती है कि सर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपको नहीं आएंगे, तो आप थ्योरी के लिए जा सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया है, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि थ्योरी आप छोड़ के चले जाओ। आप थ्योरी केवल तब छोड़ के जाओ जब आपको प्रैक्टिकल पे 100% कॉन्फिडेंस है कि सर प्रैक्टिकल तो मुझे 100% ही आता है एसएफएम का, तो फिर ठीक है, फिर थ्योरी के लिए क्यों अपना टाइम वेस्ट करना। लेकिन अगर आपको प्रैक्टिकली कहीं पे भी डाउट लगता है कि सर इस चैप्टर में मुझे दिक्कत है, इस चैप्टर में मुझे दिक्कत है, तो अगर प्रैक्टिकल में आपको दिक्कतें हैं तो फिर आपको थ्योरी भी करके जानी चाहिए। तो जो मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई थी 85 प्लस मार्क्स की, उसमें मैंने आपको इंपॉर्टेंट थ्योरी भी बताई थी, तो आप उस थ्योरी पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो।
तो ये था मॉडल क्वेश्चन पेपर जो कि आईसीएमएआई इंस्टीट्यूट ने दिसंबर 2024 के लिए एसएफएम का हमें दिया, जिससे हमें एक तो पैटर्न पता चला कि सर पैटर्न सेम रहेगा जो जून 24 का था। एक ही क्वेश्चन में डिफरेंस देखने को मिल रहा है, दैट इज 4A। 4A जो है उसमें आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है क्योंकि 4A नॉर्मली एग्जाम में बॉन्ड वैल्यूएशन का रहता है, जबकि यहां पे इक्विटी वैल्यूएशन का देखने को मिल रहा था। बाकी तो कोई चेंज यहां पे देखने को मिल नहीं रहा। तो this is all about for today. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.